स्टार्ट करते हैं आज का topic simple pendulum. Construction wise अगर इसको देखा जाए तो सिंपल सी कंस्ट्रक्शन होती है। और क्या हमारे पास कंस्ट्रक्शन है इसकी? एक फ्रिक्शनलेस पॉइंट के साथ एक मैसलेस स्ट्रिंग को अटैच किया जाता है, जिसके साथ एक ऑब्जेक्ट को हम अटैच कर देते हैं जिसका मैस m है। और इस स्ट्रिंग के बारे में ये कहा जाता है कि ये इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग है। यहाँ पर एक पॉइंट याद रखिएगा, इस स्ट्रिंग की लेंथ को लेंथ ऑफ पेंडुलम नहीं कहा जाता। जब हम पेंडुलम की लेंथ को फाइंड करते हैं तो कहाँ से कहाँ तक फाइंड करते हैं? फिक्स पॉइंट से लेकर जो ऑब्जेक्ट हमने अटैच किया है उसके सेंटर ऑफ ग्रेविटी तक। तो ये बात याद रखिएगा कि length of the string is not called length of the pendulum. जो पेंडुलम की लेंथ होती है वो फिक्स पॉइंट से लेकर कहाँ तक होती है? उस ऑब्जेक्ट के जो भी अटैच किया हुआ है उसके सेंटर ऑफ ग्रेविटी तक। इवन अगर स्विंग में एक बच्चा बैठा हुआ है तो स्विंग की जो ओवरऑल लेंथ होगी वो फिक्स पॉइंट से लेकर उस बच्चे के सेंटर ऑफ ग्रेविटी तक कंसीडर की जाएगी। तो ये चीज़ याद रखनी है। तो लेंथ अगर मैं बात करता हूँ कि ओवरऑल मेरे पास क्या होगी, तो वो लेंथ ऑफ स्ट्रिंग प्लस अगर ये बॉब अटैच है तो इसके रेडियस के इक्वल आती है। ये इस लेंथ का मतलब होता है। तो ये पॉइंट याद रखना है। कई क्वेश्चन हमारे ऐसे हैं जो यहाँ से सॉल्व होते हैं कि जब सेंटर ऑफ ग्रेविटी चेंज होता है तो लेंथ चेंज होती है और लेंथ के चेंज होने से ऑटोमेटिकली हमारे पास टाइम पीरियड की वैल्यू में चेंज आ जाता है। अब इस ऑब्जेक्ट का इस स्टेशनरी पॉइंट के ऊपर अगर हम देखें तो इस पर दो फोर्सेस अप्लाई हो रही हैं। एक इसका अपना वेट जो डाउनवर्ड होगा mg, और इस वेट की वजह से इस स्ट्रिंग में प्रोड्यूस होगी टेंशन, खिंचाव प्रोड्यूस होगा और उसकी जो डायरेक्शन होगी वो अपवर्ड डायरेक्शन होगी। इस पॉइंट के ऊपर कोई और फोर्स अप्लाई नहीं हो रही, इसका मतलब सिस्टम इक्विलिब्रियम पे है। और जब बॉडी इक्विलिब्रियम में है तो एट इक्विलिब्रियम पोजीशन, जिसको हम ये भी कह सकते हैं at mean position, tension is equal to weight. अब इस बॉडी को डिस्टर्ब करें फॉर वेरी स्मॉल एंगल, क्योंकि हम जब पेंडुलम की बात करते हैं तो हम पेंडुलम को डिस्टर्ब करते हैं स्मॉल एंगल के ऊपर, लार्ज एंगल पे डिस्टर्ब नहीं करते, क्योंकि अगर लार्ज एंगल पे डिस्टर्ब करेंगे तो बॉडी पहले फॉल करेगी under the effect of gravity और फिर वाइब्रेट करना स्टार्ट की करती है। तो प्रेफर किया जाता है कि स्मॉल एंगल थीटा पे इसको डिस्टर्ब किया जाए। अब भी स्ट्रिंग में जो टेंशन है वो अलॉन्ग the string और हमारे पास अब भी इसका जो वेट है वो डाउनवर्ड है, लेकिन अब ये वेट टेंशन के साथ बैलेंस नहीं हो रहा। और क्यों बैलेंस नहीं हो रहा? क्योंकि दोनों फोर्सेस का जो लाइन है वो सेम नहीं है। टेंशन इस लाइन में एक्ट कर रही है और अगर मैं यहाँ पर वेट को देखता हूँ तो वेट इस लाइन के अलॉन्ग एक्ट कर रहा है। तो अगर दोनों का लाइन सेम नहीं, इसका मतलब ये दोनों बैलेंस भी नहीं करेंगे। अब अगर ये बैलेंस नहीं करेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें रिजॉल्व करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं रिजॉल्व करूँगा वेट को। अगर ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं तो अगर ये एंगल आपके पास थीटा, तो ये एंगल भी क्या होएगा, ये थीटा होगा। अब वेट को रिजॉल्व करें, कैसे रिजॉल्व किया जाता है, ड्रॉ करें परपेंडिकुलर। तो राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर ये साइड जो है ये बेस है, तो इसको क्या लिखा जाएगा, M G cos of theta, और ये हमारे पास परपेंडिकुलर है और इस परपेंडिकुलर को क्या लिखा जाएगा, एम जी साइन थीटा। तो हमने क्या देखा, जब पेंडुलम को उसकी मीन पोजीशन से डिस्टर्ब करके हम कहाँ पर ले गए, हम उसको एक्सट्रीम पोजीशन पर ले गए। तो एक्सट्रीम पोजीशन पर अब उस बॉडी पे दो फोर्सेस अप्लाई हो रही हैं। एक फोर्स हमारे पास जो वेट का कंपोनेंट वो क्या है, that is M G cos theta, और दूसरी जो फोर्स उस पर अप्लाई हो रही है that is M G sine of theta. अब इन दोनों को देखें ये किससे बैलेंस हो रहे हैं। एम जी कॉस थीटा की अगर लाइन को देखें तो एम जी कॉस थीटा की लाइन एग्जैक्टली टेंशन की लाइन के अलोंग है, तो मतलब एक्सट्रीम पोजीशन के ऊपर टेंशन कम हो जाती है। मीन पोजीशन पे जो टेंशन थी वो क्या थी, equal to weight. Extreme position के ऊपर जो टेंशन है वो किसके इक्वल है, वो वेट के कंपोनेंट के इक्वल है। तो पहला शॉर्ट क्वेश्चन तो आपको यहाँ पता चला कि जब हमारे पास बॉडी एक्सट्रीम पॉइंट की तरफ जाती है तो जितना एक्सट्रीम की तरफ दूर जाती जाएगी, थीटा के इंक्रीज करने की वजह से टेंशन की वैल्यू कम होना शुरू हो जाती है। तो मैं रिजल्ट्स यहाँ लिखता जाता हूँ। पहला रिजल्ट हमें क्या पता चला कि मीन पोजीशन के ऊपर स्ट्रिंग में जो टेंशन होती है that is greater than tension at extreme position. और रीजन बड़ी सिंपल सी है कि मीन पर टेंशन वेट के इक्वल है, एक्सट्रीम पर टेंशन वेट के कंपोनेंट के इक्वल है। एम जी साइन थीटा को देखें, जब बॉडी को एक्सट्रीम पर लेकर जाया जाता है तो उसमें पोजीशन के चेंज होने की वजह से एनर्जी स्टोर होती है और उस एनर्जी की वजह से उस बॉडी के अंदर एक रीस्टोरिंग फोर्स प्रेजेंट होगी जो उसको वापस मीन पोजीशन की तरफ लेकर आएगी। तो ये जो रीस्टोरिंग फोर्स है जो टुवर्ड्स मीन बॉडी को एक्सेलेरेट करवाएगी, ये किस कंपोनेंट के इक्वल है, एम जी साइन थीटा के। तो एम जी साइन थीटा को हम क्या लिखेंगे, that is equal to restoring force, और डायरेक्शन टुवर्ड्स मीन है तो यहाँ साइन क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। अब एक और चीज़ यहाँ पर जो आप लोगों ने याद रखनी है, जो आपकी बुक में मेंशन है, कि आपसे एमसीक्यू ये पूछा जाता है कि जब बॉडी को मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पर लेकर जाया जाता है तो कौन सी फोर्स बैलेंसिंग फोर्स है और कौन सी अनबैलेंसिंग फोर्स है। तो अगर हमसे एमसीक्यू पूछा जाए कि which force is balancing force, तो एक्सट्रीम पोजीशन के ऊपर जो फोर्स बैलेंसिंग होगी वो कौन सी होगी, एम जी कॉस थीटा। और ये किसके साथ बैलेंस हो रही है, ये बैलेंस हो रही है टेंशन ऑफ द स्ट्रिंग के साथ। और हमसे ये अगर पूछा जाए कि जब बॉडी को मीन से एक्सट्रीम पे लेकर जाते हैं तो which force is unbalancing force, तो ये तो हो गया बैलेंसिंग। अगर अनबैलेंसिंग के बारे में आपसे एमसीक्यू पूछा जाए तो अनबैलेंसिंग फोर्स वो है जो बॉडी में टॉर्क प्रोड्यूस कर रही है, बॉडी को वापस मीन की तरफ डिस्प्लेस करवा रही है, और वो क्या है, that is minus M G sine theta. और ये अनबैलेंसिंग फोर्स किसके इक्वल आ रही है, रीस्टोरिंग फोर्स के। तो ये दोनों पॉइंट्स आप लोगों ने एमसीक्यूज के हवाले से याद रखने हैं। अब फर्दर हमारी जो सारी के सारी कैलकुलेशन है वो इसी बेस पे आती है कि हमारे पास अगर restoring force minus M G sine theta के इक्वल है तो यहाँ पर रीस्टोरिंग फोर्स को हम सब्सटीट्यूट कर देंगे इक्वल टू एम ए। तो जब equal to M A substitute करेंगे तो ये रिजल्ट बन जाएगा minus M G sine theta is equal to M A. तो एम एम से कैंसिल हो गया, तो रिजल्ट क्या आया, acceleration is equal to minus g sine of theta. इस रिजल्ट को देखें, ये रिजल्ट आपको क्या बता रहा है कि जो बॉडी की एक्सेलेरेशन है वो ग्रेविटेशनल एक्सेलेरेशन के कंपोनेंट के इक्वल है, ए जी के इक्वल नहीं है, ए जी साइन थीटा के इक्वल है। तो यहां से हमें ये रिजल्ट मिलता है कि जब पेंडुलम वाइब्रेट करेगा, एक्सेलेरेट करेगा, तो उसकी जो एक्सेलेरेशन होती है वो एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी से कम हो जाती है। और ये हमें रिजल्ट से पता चलता है कि कंपोनेंट के इक्वल है। बहुत ज़्यादा चेंज नहीं आता क्योंकि एंगल बहुत स्मॉल है और स्मॉल एंगल के लिए साइन की वैल्यू में बहुत ज़्यादा चेंज नहीं आता, लेकिन अगर हम मैथमेटिकली बात करें तो वैल्यू कम हो रही है। अब एग्जैक्ट कैलकुलेशन की तरफ हम नहीं जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, हम साइन थीटा को रिप्लेस करते हैं और साइन थीटा कहाँ से आता है, ये बेसिकली पेंडुलम के अंदर स्मॉल एंगल के लिए ट्राइंगल बनती है, ये मीन पोजीशन से एक्सट्रीम, इस डिस्प्लेसमेंट को डेल्टा एक्स, ये जो स्मॉल एंगल हमारे पास है ये डेल्टा थीटा, और ये हमारे पास लेंथ ऑफ स्ट्रिंग एल है। तो यहाँ से हम S is equal to R theta का रिलेशन अप्लाई करके उससे भी साइन थीटा को फाइंड करते हैं, और इवन हम ट्रायंगल यूज करें sine theta perpendicular over base, तो तब भी साइन थीटा की वैल्यू फाइंड होती है। हम डायरेक्ट यहाँ पर लिखेंगे कि ए किसके इक्वल है, minus g x over L, और ये रिजल्ट आपको देखकर पता चल गया कि ये सेम वैसा ही रिलेशन है जैसा मैस स्प्रिंग सिस्टम का था कि जी और एल कांस्टेंट है और साथ मल्टीप्लाई कौन हो रहा है, एक्स। अभी यह मीन पोजीशन पे एक्सेलेरेशन, एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के इक्वल होगी, जी के इक्वल होगी। तो ये रिजल्ट हमारा जो है a is equal to minus g over L x, ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि एक्सेलेरेशन is equal to minus constant times x, तो acceleration is directly proportional to minus x. और जब एक्सेलेरेशन डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और टुवर्ड्स मीन पोजीशन, तो that equation represents simple harmonic motion equation. तो ये पहला रिजल्ट जो आप लोगों ने याद रखना है एक्सेलेरेशन का। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होता है? नेक्स्ट स्टेप हमारा ये होता है कि हम इस इक्वेशन को कंपेयर करते हैं, और किससे कंपेयर करते हैं? A is equal to minus omega square x है, जो स्टैंडर्ड इक्वेशन हमारी है सिंपल हार्मोनिक मोशन की। तो दोनों को कंपेयर करके जो नेक्स्ट रिजल्ट हमारा आएगा वो एंगुलर फ्रीक्वेंसी का आएगा, और वो क्या आएगा? Under root g over L. तो जैसे लास्ट मैंने बताया था कि ओमेगा कांस्टेंट होता है, वहाँ under root k over m था constant, vertical mass spring system में under root g over x था कांस्टेंट, और यहाँ पर under root g over L है, ये भी क्या है? कांस्टेंट है। इस ओमेगा में हम पुट करेंगे टू पाई ओवर टी, तो टाइम पीरियड का रिलेशन आ जाएगा two pi under root of L over g, और टाइम पीरियड के इस रिलेशन को जब रिवर्स किया जाएगा, रेसिप्रोकल लेंगे, तो फ्रीक्वेंसी आएगी and that is equal to one over two pi under root of g by L. तो ये हमारे रिजल्ट्स हैं Simple Pendulum के, acceleration, angular frequency, time period और उसके अलावा फ्रीक्वेंसी। सिंपल रिलेशन है। थ्योरेटिकल क्वेश्चन जो आते हैं वो ऊपर मैंने डिस्कस कर लिए। अब हम इनसे फर्दर जो क्वेश्चंस बनते हैं उनकी बात करेंगे। मैं स्टार्ट करूंगा बड़े सिंपल से क्वेश्चन से। अगर हमारे पास एक पेंडुलम की लेंथ हाफ मीटर हो तो उस पेंडुलम का टाइम पीरियड क्या होगा? सबसे बेसिक क्वेश्चन इस टॉपिक में ऐसे आते हैं कि आपको लेंथ देकर टाइम पीरियड पूछा जाएगा, या फिर आप लोगों को फ्रीक्वेंसी पूछी जाएगी, या फ्रीक्वेंसी दे के लेंथ पूछी जाएगी। तो सिंपल मेरा क्वेश्चन है कि पेंडुलम एक अर्थ के ऊपर है, लेंथ हाफ मीटर है, बताएं टाइम पीरियड क्या होगा। विद इन नो टाइम आप इसको फाइंड कर सकते हैं। देखिए हमारे पास जो टाइम पीरियड का रिलेशन है वो two pi under root L over g है। तो यहाँ पर एक शॉर्टकट टाइम पीरियड के फार्मूला से रिलेटेड मैंने आपको क्या बताया था, मैंने बताया था कि हमारे पास जो पाई स्क्वायर होता है वो जी के इक्वल होता है। इसका मतलब जो पाई है वो अंडर रूट ऑफ जी के इक्वल है। जब पाई अंडर रूट जी के इक्वल है तो आपने Simple Pendulum में एक बड़ा शॉर्ट सा फार्मूला याद रखना है कि ये जो पाई होगा ये जी से कैंसिल हो जाएगा, तो फार्मूला पेंडुलम के लिए यूज होगा T is equal to two under root L. इसलिए मैंने कहा था कि विद इन नो टाइम आप लोग आंसर बता सकते हैं कि क्या आएगा। ये फार्मूला आप लोगों ने याद रखना है। अब इस फार्मूला के अंदर मैं लेंथ को पुट करूंगा पॉइंट फाइव। जब मैं लेंथ को इक्वल पुट करूंगा पॉइंट फाइव तो पॉइंट फाइव का मतलब होता है वन ओवर टू, तो ये आपके पास आंसर आ गया two over under root of two.
अब टू ओवर अंडर रूट टू को सॉल्व कैसे किया जाता है? आंसर ये भी सही है, गलत नहीं है, लेकिन प्रॉपर फॉर्म नहीं है। इसको अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई कर दें, अंडर रूट टू से डिवाइड कर दें, इसको बोलते हैं रैशनलाइजेशन। तो क्या आपके पास आएगा? ऊपर आएगा टू अंडर रूट टू, नीचे आपके पास क्या आएगा? टू, तो कैंसिल, तो अंडर रूट टू आपका आंसर है। तो क्या अंडर रूट टू होता है? अंडर रूट टू होता है वन पॉइंट फोर, तो वन पॉइंट फोर सेकेंड इसका आंसर है। दूसरा तरीका इसको सॉल्व करने का क्या होता है कि कभी आपके पास कैलकुलेशन के अंदर फर्ज करें यह आ गया two over under root two, तो क्या आप इस टू को लिख सकते हैं under root two whole square? जब under root two whole square लिख सकते हैं तो ये कैंसिल हो जाएगा, तब भी आंसर क्या है? अंडर रूट टू, और अंडर रूट टू क्या है? वन पॉइंट फोर सेकेंड। तो मेरा मकसद इतने आसान क्वेश्चन का जो था वो ये था कि आप लोगों को मैं ये शॉर्टकट बता दूं कि पेंडुलम के केस में आप लोग ये डायरेक्ट शॉर्टकट यूज कर सकते हैं अगर आप लोगों ने लेंथ से टाइम पीरियड या टाइम पीरियड से लेंथ को फाइंड करना है। जब हम बात करते हैं ना कि कैलकुलेशन आसान कैसे होती है, तो आपको ऐसे शॉर्टकट सोचने हैं पहले से कि जैसे ही टेस्ट आए, क्वेश्चन सामने हो, आपको पता हो कि मैंने इसको ऐसे सॉल्व करना है। अब इस फार्मूला से आप इजीली अब एक चीज़ देखो कि अगर मैं यहाँ पर इस फार्मूला में जो लेंथ की वैल्यू है उसको मैं वन मीटर पुट कर दूं, तो लेंथ की वैल्यू को अगर मैं वन मीटर पुट करूंगा तो टाइम पीरियड कितना आएगा? टू सेकेंड। और एक ऐसा Simple Pendulum जिसका टाइम पीरियड टू सेकेंड होता है उसको क्या कहा जाता है? उसको कन्वेंशनली हम कहते हैं सेकंड पेंडुलम। तो सेकंड पेंडुलम एक ऐसा पेंडुलम होगा जिसकी अर्थ के ऊपर जो लेंथ होगी वन मीटर होगी। ये स्पेसिफिकली मैं बात कर रहा हूं फॉर अर्थ, कि अर्थ पर उसकी लेंथ वन मीटर होगी, और जब फार्मूला में लेंथ को वन मीटर पुट किया जाएगा तो इसका टाइम पीरियड कितना आएगा? टू सेकेंड। इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी आएगी? पॉइंट फाइव हर्ट्ज। क्लियर? तो ये सेकंड पेंडुलम कन्वेंशन आप लोगों ने याद रखनी है। अब जब सेकंड पेंडुलम को अर्थ से मून पर लेकर जाएंगे तो क्या इसके टाइम पीरियड में चेंज आएगा? अगर हम मून की बात करें, अगर सेकंड पेंडुलम को मून पर लेकर जाएं तो क्या इसके टाइम पीरियड में चेंज आएगा? अगर तो आ जाएगा फिर Simple Pendulum नहीं है, सिंपल सी बात है कि अगर तो इसके टाइम पीरियड में चेंज आ गया तो इसका मतलब फिर वो सेकंड पेंडुलम नहीं है। तो क्या किया जाता है? याद रखिए मून के ऊपर सेकंड पेंडुलम की लेंथ को चेंज किया जाता है। ये बताएगा कि सेकंड पेंडुलम की लेंथ मून पर कितनी होती है as compare to the length on earth. Second pendulum की लेंथ मून पर कितनी होती है as compare to its length on earth.
वन बाय सिक्स, बिल्कुल आंसर ठीक है। इसकी जो लेंथ होती है as compare to earth one by six होती है, और वन बाय सिक्स का मतलब होता है कि अर्थ पे लेंथ वन है तो वन बाय सिक्स मीटर, जो अप्रॉक्सीमेटली पॉइंट वन सिक्स मीटर होती है। ऐसा क्यों है? इसमें कंडीशन आप लोगों ने याद रखनी है, या आपको और भी कहीं पर चीज़ हेल्प करती है, और वो क्या, वो ये कि अगर आप जो टाइम पीरियड है उस वैल्यू को, जैसे सेकंड पेंडुलम की बात कर रहे हैं, लेंथ ऑफ पेंडुलम और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो रिलेशन होगा वो लीनियर होगा। लीनियर मींस पावर वन, कि अगर हमारे पास मून हम पेंडुलम को चढ़ जाते हैं तो हमारी ग्रेविटेशनल जब टाइम पीरियड की वैल्यू कांस्टेंट, तो कई दफा आपको ग्राफ इसका कहा जाता है कि एल और जी का ग्राफ क्या हो, टाइम पीरियड का है कांस्टेंट है, तो टाइम पीरियड अगर कांस्टेंट है इसके लिए ये रिप्रेजेंट करेगा कि हमारे पास जो टाइम पीरियड की वैल्यू है वो कांस्टेंट है। चलें अब ठीक हो गया, मैं इस पॉइंट को रिपीट कर दूं। मैंने पॉइंट ये कहा कि अगर हमारे पास टाइम पीरियड की वैल्यू कांस्टेंट हो तो टाइम पीरियड की वैल्यू अगर कांस्टेंट है तो लेंथ और जी के इन बिटवीन जो रिलेशन हमारे पास होता है वो डायरेक्ट होता है और लीनियर होता है। ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है। और ये कंडीशन क्या है कि if time period is constant. अब ये एग्जैक्टली अप्लाई होता है सेकंड पेंडुलम के अंदर, क्योंकि सेकंड पेंडुलम के अंदर हमारा जो टाइम पीरियड है वो कांस्टेंट है, हम टू सेकंड लेंगे, क्योंकि अगर वो टू सेकंड नहीं होगा, अगर वो टू सेकंड नहीं होगा तो उसको फिर सेकंड पेंडुलम नहीं बोला जाएगा। तो जब तक उसका टाइम पीरियड टू सेकंड है वो सेकंड पेंडुलम है, तो तब तक एल और जी के इन बिटवीन जो रिलेशन होगा वो डायरेक्ट होगा और लीनियर होगा। सिमिलरली अगर मैं इस पॉइंट को यूं लिखूं कि अगर हम मून पे बात करते हैं तो मून पर हमारे पास सेकंड पेंडुलम में क्या चेंज आता है? सेकंड पेंडुलम में चेंज ये आता है कि मून पर जाके ग्रेविटेशनल एक्सेलेरेशन जी बाय सिक्स हो जाती है। तो ग्रेविटेशनल एक्सेलेरेशन अगर जी बाय सिक्स हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली जो लेंथ हमारे पास होती है मून पर जाकर वो क्या हो जाती है, एल बाय सिक्स। तभी हमने कहा था कि मून पे जो लेंथ है वो वन बाय सिक्स ऑफ एल के इक्वल है। तो ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है कि हमारे पास कभी भी अगर टाइम पीरियड कांस्टेंट होगा तो लेंथ और जी ये डायरेक्ट रिलेशन होंगे और इनके इन बिटवीन अगर हम ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो वो ग्राफ क्या होएगा, लीनियर। और जब भी ये ग्राफ लीनियर हो तो इसका रिजल्ट अगर हमसे पूछा जाए कि इस ग्राफ का रिजल्ट क्या है तो आप कहेंगे कि ये ग्राफ हमें ये बताता है कि ओवरऑल टाइम पीरियड की जो वैल्यू है वो कांस्टेंट है। चलिए ये तो बात हो गई सेकंड पेंडुलम के बारे में। अब नेक्स्ट पेंडुलम के हवाले से एक और पॉइंट डिस्कस करते हैं। अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि हम एक पेंडुलम जो पहले कहाँ था, अर्थ पर, और उसका टाइम पीरियड कितना था वाइब्रेट करने का, लेट से उसके वाइब्रेट करने का टाइम पीरियड टी था। मैं इस पेंडुलम को शिफ्ट कर देता हूं एक न्यू प्लेनेट पे। उस न्यू प्लेनेट के बारे में मुझे ये कहा गया कि उस न्यू प्लेनेट का mass as compare to earth mass double है और उसका जो रेडियस है as compare to earth radius half है। तो क्वेश्चन मेरा क्या है कि अगर हम एक पेंडुलम को जिसका टाइम पीरियड अर्थ के ऊपर कितना था टी, अगर हम उसको सिंपल उठाते हैं और एक नए प्लेनेट पे ले जाते हैं, कुछ चेंज नहीं कर रहे, उसकी लेंथ को चेंज नहीं कर रहे, तो न्यू प्लेनेट का जो मैस है वो as compare to earth mass double है और उसका रेडियस अर्थ के रेडियस से हाफ है। तो ये बताएं कि वहां पर जाकर उस पेंडुलम का time period with respect to earth कितना हो जाएगा। अब ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको क्या पता होना चाहिए। देखें, जब हम अर्थ से किसी न्यू प्लेनेट पे जाते हैं तो मैस और रेडियस के चेंज होने से क्या चेंज होता है? मैस और रेडियस के चेंज होने से चेंज होता है उस न्यू प्लेनेट की एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व अगर करना हो तो सबसे बेसिक चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि ग्रेविटेशनल एक्सेलेरेशन का फार्मूला क्या है, और वो है G M over R square. तो ये अर्थ पर हो गया। उस प्लेनेट की अगर बात करें तो उस प्लेनेट का मैस भी डिफरेंट है, तो उस प्लेनेट का रेडियस भी डिफरेंट है, तो उसका जी भी डिफरेंट होगा। अब पुट करें मैस की वैल्यू, मैस कितना है टू एम, कितना रेडियस है R by two whole square. Solve करें इसको, ऊपर आपके पास आ गया टू टाइम्स जी एम, नीचे आपके पास आ गया R square by four. Four multiply होगा टू से, या फोर मल्टीप्लाई होगा टू से ये आएगा एट। तो ग्रेविटेशनल एक्सेलेरेशन की वैल्यू आ गई eight times G M over R square. What is G M over R square? जो ये G M over R square हमारे पास है, ये बेसिकली जी की वैल्यू है जो अर्थ की है। इसका मतलब एक ऐसा प्लेनेट जिसका मैस डबल और रेडियस हाफ, उस प्लेनेट की ग्रेविटेशनल एक्सेलेरेशन अर्थ से आठ गुना ज्यादा है। मतलब अगर अर्थ की टेन है तो उसकी 80 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। अब ये वैल्यू आई है जी की, ये आंसर नहीं आया। अब हमने उस पेंडुलम की कोई चीज चेंज नहीं की थी ना। अब जरा टाइम पीरियड के ऊपर आ जाए। टाइम पीरियड क्या होता है? Two pi under root L over G. अब लेंथ सेम है, फर्क किसमें पड़ा? जी में। तो जी के फर्क पड़ने से टी को फर्क पड़ेगा। अब जी की वैल्यू को पुट कर दें, जी कितना आ गया? एट जी। तो मैंने जी की जगह यहां पर एट जी सब्स्टिट्यूट कर दिया। एट के अलावा बाकी तमाम चीजें मैं सेपरेट लिख दूं तो एट के ऊपर अंडर रूट रहेगा और बाकी चीजें क्या हैं? Two pi under root L over G. तो two pi under root L over G हमारा अर्थ के ऊपर टाइम पीरियड था, तो आंसर क्या आ गया? अर्थ का time period divide by under root of eight. तो ये इसका आंसर है one over under root eight times time period on earth.
तो अंडर रूट एट को सॉल्व कर लें। अंडर रूट एट का मतलब है फोर इंटू टू, फोर का अंडर रूट टू, तो इसको यूं भी लिखा जा सकता है ये किसके इक्वल है, T over two under root of two. तो ये जो वन ओवर अंडर रूट एट है इसको यूं भी लिखा जाएगा one over two under root two times time period on earth. Khizar question सुने प्रॉपरली, आपने क्वेश्चन नहीं सुना, आप कंक्लूजन की तरफ चले गए। क्वेश्चन था कि हम प्लेनेट पे गए और उस प्लेनेट का मैस डबल है, उस प्लेनेट का रेडियस हाफ है, पेंडुलम की कोई चीज चेंज नहीं हुई, ये मैंने स्टार्ट में बोला था। तो क्वेश्चन आपने प्रॉपर नहीं सुना, जिस वजह से आप ये सवाल कर रहे हैं। तो इस क्वेश्चन से आपको बेसिक चीज क्या सीखने को मिली? आपको ये मिला कि हमारे पास जो जी का रिलेशन है वो क्या है, that is G M over R square. यानी पेंडुलम के केस में जब जी की वैल्यू चेंज होगी तो ऑटोमेटिकली हमारे पास टाइम पीरियड भी चेंज हो जाएगा। क्लियर? ये पॉइंट हो गया एक क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से कि क्वेश्चन इसमें कैसा आ सकता है। नेक्स्ट, अगर मैं हाइट की बात करूं या डेप्थ की बात करूं, मैं क्वेश्चन उससे रिलेटेड नहीं करवाऊंगा, मैं सिर्फ आपको एक चीज बता देता हूं जो आपको कहीं हेल्प करती है कि अगर हमारे पास अर्थ और हम अर्थ की सरफेस से किसी सर्टन हाइट पे जाते हैं, हम अर्थ के अंदर किसी एक सर्टन डेप्थ में जाते हैं, इन दोनों के से जी की वैल्यू में चेंज आता है। तो आपको दोनों से जी के फार्मूला को पता होना चाहिए कि क्या आएगा। With respect to height formula अगर मैं लिखता हूं तो वही आएगा G M over R plus H whole square. Depth के केस में याद रखिएगा ये फार्मूला अप्लाई नहीं होता। डेप्थ के केस में मैं फार्मूला किसी और फॉर्म में लिखूंगा, जी टाइम्स जो एक्चुअल जी था one minus D over R, इसमें डी डेप्थ है और आर हमारे पास रेडियस है। ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है कि हमारे पास हाइट और डेप्थ दोनों के साथ जो जी की वैल्यू है वो चेंज होती है। तो कभी अगर कोई क्वेश्चन आता है कि हमारे पास इस हाइट पर ले गए तो अब टाइम पीरियड क्या होगा, तो टाइम पीरियड तभी कैलकुलेट होगा जब हम जी को कैलकुलेट कर सकेंगे। मरियम वहीद ये टॉपिक नहीं है कि जी की वैल्यू वेरी क्यों करती है, इसका मैंने वीडियो अपलोड की हुई है प्लेलिस्ट में, उसको देख लीजिएगा। फिलहाल जो टॉपिक से रिलेटेड है उसको देखें कि वो क्या हमारे पास है। फिर आप इस जी की वैल्यू की चेंज में चले जाएंगे तो ये काफ़ी लंबा टॉपिक है। मैं आपको फार्मूला लिख देता हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा कि हमारे पास जी की वैल्यू में चेंज क्या आ रहा होता है। तो मेन पॉइंट के ऊपर रहें जो मकसद हमारा है इस क्लास का। जी जो है वो पोजीशन के चेंज होने से भी चेंज होता है और उसका फार्मूला हमारे पास होता है G times one minus R omega square divide by G into cos of theta.
ये फार्मूला है जो पोजीशन के चेंज होने से जी के चेंज के बारे में बात करता है। जो मरियम वहीद ने बात की ना पोल और इक्वेटर की, वो पोल और इक्वेटर आप यहाँ से इजीली फाइंड कर सकते हैं। जो थीटा है इसके बारे में बता दूं कि थीटा आपने जो लेना है ये विद रिस्पेक्ट टू इक्वेटर लेना है। जब आप इक्वेटर लाइन की बात कर रहे होते हो तो इक्वेटर के ऊपर आपका जो एंगल होगा जीरो होगा, और जब आप इक्वेटर से पोल की तरफ जाते हो तो जी की वैल्यू बढ़ती है। तो ये जो एंगल हमारे पास होगा विद इक्वेटर लाइन, ये थीटा होता है। तो ये फार्मूला जो मैंने लेफ्ट साइड पे लिखा ये आपको बता देगा कि पोल और इक्वेटर पे जी की वैल्यू में कितना चेंज है। और यही फार्मूला जो मैं लिख, लिखा है थर्ड, ये हमें एक और रिजल्ट बताता है रोटेशन के बारे में कि अर्थ की रोटेशन के चेंज होने से भी जी की वैल्यू में चेंज आता है। और इस फार्मूला के अंदर जो हमारे पास ओमेगा है, ये ओमेगा बेसिकली एंगुलर फ्रीक्वेंसी है कि अर्थ कितनी वेलोसिटी से रोटेट कर रही होती है। सेंटर ऑफ अर्थ पे जी जीरो होता है। ये फार्मूला मैंने आपको इसीलिए बताया ताकि आपको आपके क्वेश्चंस का आंसर मिल सके। इस फार्मूला को यूज कर लें। इस फार्मूला को अगर आप यूज करेंगे तो एट सेंटर ऑफ अर्थ जो डेप्थ होगी वो रेडियस के इक्वल आ जाएगी। तो D over R one, one minus one zero, तो ऑटोमेटिकली जी की वैल्यू जीरो आ जाएगी। ये जितने सवाल आपके हैं ना कि रोटेशन से जी को क्या फर्क पड़ता है, वेट को क्या फर्क पड़ता है, डेप्थ से क्या फर्क पड़ता है, हाइट से क्या फर्क पड़ता है, पोजीशन से क्या पड़ता है, पोल से इक्वेटर पे जाएं, इक्वेटर से पोल पे आएं, ये तमाम आपको आंसर इन फार्मूला से मिल जाएंगे। ये फार्मूलाज मैंने इसीलिए लिखे हैं, सुने बात को, जो बात मैं कह रहा हूँ कि ये फार्मूलाज का यूज पता होना चाहिए। ये सिर्फ पेंडुलम में यूज नहीं होना, पेंडुलम के अलावा आप कोई और टेस्ट भी देते हैं तो वहां पर भी आप इसको यूज कर सकते हैं। और ये लास्ट फार्मूला इसको अप्लाई करके देखिए जा कि अगर आपको ये कहा जाए कि इफ अर्थ स्टॉप्स स्पिनिंग, मतलब ओमेगा जीरो हो जाए तो फिर जी पर क्या फर्क पड़ता है। इसका आंसर खुद देखिएगा, आपको आइडिया हो जाएगा कि क्या हम वेटलेस हो जाते हैं या नहीं होते, क्या हमारा वेट बढ़ जाता है या कम हो जाता है। जैद नहीं होगा, ठीक, मैं डेरिवेशन की तरफ नहीं जा रहा। डेप्थ के अंदर जाने से सिर्फ और सिर्फ आर चेंज नहीं होता, डेप्थ के अंदर जाने से मैस जो होता है, इफेक्टिव मैस, वो भी चेंज होता है। तो हाइट वाला फार्मूला कभी डेप्थ पे यूज नहीं होता। अगर आप यूज करोगे तो सेंटर ऑफ अर्थ के ऊपर जी इनफाइनाइट आ जाएगा, जीरो नहीं आएगा, और ये गलत है। अब एक पॉइंट जो ऊपर मेंशन उसने अरसलान ने किया था वो मैं यहाँ पर आंसर दे दूं इस टॉपिक से रिलेटेड कि अगर हम अर्थ के अंदर एक टनल बनाते हैं और टनल इस तरह की कि वो पास करे एग्जैक्टली अर्थ के सेंटर से, ये एक टनल बना दी और यहाँ पर अगर हम किसी बॉडी को ड्रॉप करते हैं तो याद रखें ये एग्जाम्पल है सिंपल हार्मोनिक मोशन की। वो बॉडी उस टनल के अंदर ऑसिलेट करती रहेगी, वो पास नहीं करती। और वजह बड़ी सिंपल है कि जिस तरह हमारे पास सिंपल हार्मोनिक मोशन में सेंटर पे एक्सेलरेशन जीरो होती है और एक्सट्रीम पर मैक्सिमम होती है, इसी तरह हम टनल की बात करें तो टनल में भी ऐसा ही होगा कि सेंटर के ऊपर एक्सेलरेशन जीरो होगी और सरफेस के ऊपर क्या होगी, मैक्सिमम। तो अगर यहाँ पर आप पेंडुलम को ड्रॉप करो, किसी बॉडी को ड्रॉप करो, तो वो ऑसिलेट करना शुरू कर देगी। और ये एग्जाम्पल है सिंपल हार्मोनिक मोशन। और ऐसे केस में सिर्फ इंफॉर्मेशन की हद तक बता रहा हूँ, जो बॉडी वाइब्रेट करेगी उसका टाइम पीरियड अप्रॉक्सीमेटली 84.6 सेकेंड होता है। कैफ मिर्जा मैंने स्पेसिफिकली बताया था, एम कैट नहीं, एम कैट के अलावा और भी स्टूडेंट्स हैं, ईटा के भी हैं, कुछ बच्चों ने आगा खान का टेस्ट भी देना है, तो ये फार्मूलाज पता होने चाहिए आपको। सिर्फ और सिर्फ टेस्ट की हद तक ना सोचें कि आपने जो टेस्ट देना है बस वही है, उसके अलावा भी कहीं यूज हो सकते हैं। मोहम्मद शेरयार फार्मूलाज लिख दिए हैं, अगर हम अर्थ के सेंटर से अवे जाएंगे तो ऑटोमेटिकली जी बढ़ेगा, सरफेस पे जाके मैक्सिमम हो जाएगा, फिर सरफेस से ऊपर जाएंगे कम होना शुरू हो जाएगा। ये मैट्रिक लेवल पे आप लोग पढ़ते हैं वेरिएशन ऑफ जी के बारे में, सेंटर ऑफ अर्थ पे जीरो, सरफेस पे मैक्सिमम, फिर सरफेस से ऊपर जाएंगे फिर कम होना शुरू हो जाएगा। ये हो गया जी के बारे में। और ये बताने का मकसद आपको था कि जी की वेरिएशन पेंडुलम के अंदर टाइम पीरियड को किस तरह से चेंज कर रही होती है। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, और वो क्वेश्चन ये है कि हमारे पास एक स्विंग है, इस स्विंग के अंदर हम देख सकते हैं कि हमारे पास एक बॉय है जो बैठा हुआ है और स्विंग वाइब्रेट कर रहा है विद टाइम पीरियड टी। अगर इस स्विंग की वाइब्रेशन के दौरान ये जो बच्चा है ये स्विंग में खड़ा हो जाता है तो क्या इसके वाइब्रेट होने का जो टाइम पीरियड है वो बढ़ जाएगा, कम हो जाएगा या सेम रहेगा? और अगर चेंज होगा तो क्यों चेंज होगा? आपने सिर्फ ये नहीं बताना कि इंक्रीज और डिक्रीज और सेम, आपने साथ रीजन भी बतानी है कि पहले वो सिटिंग पोजीशन में था, नेक्स्ट उसने क्या किया, स्टैंडिंग पोजीशन में चला गया, तो टाइम पीरियड पे क्या फर्क पड़ेगा। ये क्वेश्चन टाइम पीरियड से रिलेटेड भी पूछा जा सकता है, फ्रीक्वेंसी से रिलेटेड भी पूछा जा सकता है, स्पीड से रिलेटेड भी पूछा जा सकता है।
जी बिल्कुल आप लोगों का आंसर ठीक है, लेंथ डिक्रीज कर जाती है, क्योंकि हमने बात ऊपर की थी कि जो पेंडुलम की लेंथ होती है वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी तक होती है। तो जब बच्चा बैठा हुआ है उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ पर है, तो ये ओवरऑल इस पेंडुलम की, इस स्विंग की लेंथ है। स्टैंडिंग पोजीशन में जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा वो राइज कर जाएगा, और सेंटर ऑफ ग्रेविटी के राइज करने से उस स्विंग का जो लेंथ है वो डिक्रीज कर जाएगी। तो हमने क्या पढ़ा कि टाइम पीरियड का लेंथ के अंडर रूट के साथ डायरेक्ट रिलेशन होता है। तो अगर लेंथ के साथ डायरेक्ट रिलेशन है तो इससे ये पता चला कि हमारे पास अगर लेंथ की वैल्यू डिक्रीज कर जाएगी ऑटोमेटिकली टाइम पीरियड डिक्रीज कर जाएगा। और टाइम पीरियड डिक्रीज करने का मतलब क्या होता है, वो अपनी एक वाइब्रेशन कम टाइम में कवर करेगा, तो टाइम पीरियड डिक्रीज करने का मतलब फ्रीक्वेंसी उसकी इंक्रीज कर जाएगी और स्पीड भी ऑटोमेटिकली क्या करेगी, वो इंक्रीज कर जाती है। तो स्टैंडिंग और सिटिंग पोजीशन का जो मेन कॉन्सेप्ट यहाँ पर है वो shift of centre of gravity है कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी के शिफ्ट होने से लेंथ चेंज होती है और लेंथ का चेंज टाइम पीरियड को चेंज कर देता है। और अगर स्विंग में एक की बजाय दो बच्चे बैठ जाएं, तीन बच्चे बैठ जाएं और सेंटर ऑफ ग्रेविटी डिस्टर्ब नहीं होता तो ओवरऑल टाइम पीरियड में चेंज नहीं आएगा। सेम ऐसा ही सवाल आप लोगों से पूछा जाता है कि हमारे पास अगर एक बॉल है और वो एम्प्टी है, उस बॉल को आप क्या करते हैं, फिल कर देते हैं, किससे, किसी लिक्विड से। लेट से आपने उसको फिल कर दिया वाटर से, वो वाइब्रेट कर रहा है अपने मीन पोजीशन के अबाउट। अचानक क्या हुआ, पानी लीक करना स्टार्ट हो गया। अब जब पानी लीक करना स्टार्ट करेगा तो क्या होगा, क्या सेंटर ऑफ ग्रेविटी शिफ्ट करेगा? अगर पानी वहां से लीक करना स्टार्ट हो गया है तो क्या हमारे पास सेंटर ऑफ ग्रेविटी शिफ्ट होगा? और अगर सेंटर ऑफ ग्रेविटी शिफ्ट होगा तो टाइम पीरियड में क्या चेंज आएगा? और लास्ट में ये हुआ कि सारा का सारा पानी जो है वो उसमें से निकल गया। अब वो जो बॉल है वो एम्प्टी है, सारा पानी ग्राउंड के ऊपर है। ये तीन पॉइंट्स हैं। पहले पॉइंट पे टाइम पीरियड को टी ए, दूसरे पॉइंट पर टी बी और तीसरे पॉइंट को बोल देता हूँ टी सी। आपने ये बताना है कि इन तीनों टाइम पीरियड्स का आपस में रिलेशन क्या है, कौन किससे ग्रेटर है, कौन किसके इक्वल है। पहला पॉइंट तो हमें ये पता चल गया कि हमारे पास जब पानी लीक होगा तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो पहले यहाँ पर था, ओवरऑल मैस की डिस्ट्रीब्यूशन के चेंज होने से वो शिफ्ट हो गया डाउनवर्ड।
उसके बाद दोबारा सेंटर ऑफ ग्रेविटी राइज करके कहाँ चला गया, अपवर्ड चला गया। तो तीन पॉइंट्स पे अगर हम देखें तो जो टी बी है वो ग्रेटर है दोनों से, क्योंकि उस पॉइंट के ऊपर हमारी जो लेंथ है वो क्या कर गई है, इंक्रीज कर गई है। तो बी पॉइंट के ऊपर लेंथ बढ़ गई, टाइम पीरियड बढ़ गया, तो इनका जो आपस में रिलेशन होगा वो ये बनेगा कि टी ए और जो टी सी ये दोनों इक्वल है, क्योंकि मैस पे डिपेंडेंस नहीं है। लेकिन जो टी बी है वो दोनों से क्या होगा, वो ग्रेटर होगा। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा कि time period at A and C are equal but lesser than at point B. तो चाहे मरकरी हमारे पास मूव करे डाउनवर्ड, तब भी हम इसी पॉइंट ऑफ व्यू से इसका आंसर दे रहे होते हैं। तो ये हो गया क्वेश्चन सेंटर ऑफ ग्रेविटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले जाते हैं कि हमारे पास और पेंडुलम में क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब मैं चला जाता हूं एलिवेटर के केसेस की तरफ कि हमारे पास एक एलिवेटर के चैम्बर के अंदर एक पेंडुलम सस्पेंडेड है, जिस पेंडुलम के वाइब्रेट करने का जो टाइम पीरियड है वो टी है। अगर ये एलिवेटर एक्सेलेरेट करता है अपवर्ड, कितनी एक्सेलेरेशन के साथ, लेट से with acceleration of g by two, तो ये बताएं कि इसका जो न्यू टाइम पीरियड होगा और जो पहले टाइम पीरियड होगा इसकी रेशो किसके इक्वल आएगी। हसन नज़ीर मैस पे डिपेंड नहीं करता, लेकिन बॉडी के मैस के अपवर्ड और डाउनवर्ड जाने से सेंटर ऑफ ग्रेविटी तो चेंज हो जाता है। आप जब ज़मीन पे लेटे होते हो आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी ग्राउंड के क्लोज होता है, बैठे होते हो सेंटर ऑफ ग्रेविटी ग्राउंड के ऊपर चला जाता है, खड़े होते हैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी मजीद ऊपर शिफ्ट हो जाता है। तो आपका मैस चेंज नहीं हो रहा, लेकिन centre of gravity with respect to ground change हो रही है। सेम केस पेंडुलम में है, जब पेंडुलम में मैस शिफ्ट होगा डाउनवर्ड, कोई बॉडी में से कोई लिक्विड लीक कर जाता है, तो मैस के डाउनवर्ड जाने से ओवरऑल उस पूरे सिस्टम का जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा वो डाउनवर्ड चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपके सामने, कैफ जो क्वेश्चन है व्हाट्सएप कर देना अभी लेक्चर के बाद, ठीक है। कैफ वेट का पूछ रहा है, मैस का नहीं पूछ रहा। अगर तो मैस सेम होता तो ऑटोमेटिकली हम कहते हैं कि हमारे पास मैस सेम है, टाइम पीरियड सेम है। वेट अगर डिफरेंट होगा तो ऑटोमेटिकली आपका जो जी है वो फैक्टर डिफरेंट है।
अनुषा, मैस पे डिपेंड नहीं करता। वेट चेंज तब होता है जब जी चेंज होता है, तो जब जी चेंज होगा तो टाइम पीरियड चेंज होगा। यही कैफ का आंसर है। क्वेश्चन ये है कि हमारे पास एक एलिवेटर है, उस एलिवेटर के अंदर जो पेंडुलम है उसके वाइब्रेट करने का टाइम पीरियड टी है। अगर वो एलिवेटर एक्सेलेरेट करे upward with acceleration g by two, तो न्यू टाइम पीरियड और जो पहले टाइम पीरियड था यानी रेस्ट पे था, तब टाइम पीरियड की रेशो क्या आएगी? इसको मैं यूं कह देता हूं कि जब एलिवेटर रेस्ट पे था तो टाइम पीरियड टी है, और जब हमारे पास एलिवेटर क्या कर रहा है, एक्सेलेरेट कर रहा है अपवर्ड, तो तब टाइम पीरियड टी डैश है। इन दोनों की रेशो मैंने आपसे पूछी है। अब इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको क्या पता होना चाहिए, आपको एलिवेटर के केसेस पता होने चाहिए। और वो केसेस क्या हैं? वो केसेस ये हैं कि अगर हमारे पास एलिवेटर एक्सेलेरेट करेगा अपवर्ड तो टाइम पीरियड, सॉरी, जो हमारे पास टाइम पीरियड होगा उसका जो रिलेशन होगा वो क्या होगा, two pi under root L over g plus A. और अगर एलिवेटर एक्सेलेरेट करता है डाउनवर्ड डायरेक्शन में तो तब उसके जो टाइम पीरियड का रिलेशन आएगा वो क्या आएगा, two pi under root L over g minus A. और मैं बा-, एक बात यहां पर क्लियर कर दूं, मैं बात कर रहा हूं एक्सेलेरेट की। अगर यहां एक्सेलेरेट की जगह डी एक्सेलेरेट होता तो साइन चेंज हो जाता है, यहां जी प्लस ए की जगह माइनस आ जाता और यहां जी माइनस ए की जगह प्लस आ जाता। इस चीज का ख्याल रखना है। अब हमारा जो क्वेश्चन है वो किससे रिलेटेड है, एक्सेलेरेट अपवर्ड से। तो हम जब फार्मूला बनाएंगे टी डैश ओवर टी, तो डिनोमिनेटर में तो सिंपल आ जाएगा two pi L over g, numerator के अंदर क्या आएगा, two pi under root L over g, upward accelerate कर रहा है तो ये प्लस ए आएगा। अब क्या चीज हमारे पास कैंसिल आउट होती है, टू पाई कैंसिल हो जाएगा, इसके अलावा एल कैंसिल हो जाएगा, जी न्यूमरेटर में चला जाएगा, जी प्लस ए डिनोमिनेटर में, तो फार्मूला बन जाएगा T dash over T is equal to under root of g over g plus A. अब यहां पर वैल्यूज पुट कर दें। अब जब वैल्यूज पुट करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा, कितनी एक्सेलेरेशन थी, जी बाय टू, तो वन प्लस वन बाय टू होता है थ्री बाय टू, तो डिनोमिनेटर में g plus g by two तो वो थ्री जी बाय टू आएगा, और यहां से जी कैंसिल हुआ, टू चला गया न्यूमरेटर में, तो आंसर क्या है, under root two over three. तो जिनका under root two over three answer है वो करेक्ट है।
तो ये एलिवेटर का केस है कि अगर एलिवेटर एक्सेलेरेट अपवर्ड करे या एलिवेटर एक्सेलेरेट डाउनवर्ड करे तो उसके टाइम पीरियड में चेंज आता है। लेकिन अगर एलिवेटर एक्सेलेरेट नहीं कर रहा, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है, तो फिर उसके टाइम पीरियड में किसी भी तरह का चेंज नहीं आता। क्लियर? तो ये आप लोगों ने पॉइंट याद रखना है। और डी एक्सेलेरेट का मैंने पॉइंट बता दिया कि अगर डी एक्सेलेरेट होगा तो ऑटोमेटिकली ए पॉजिटिव नहीं नेगेटिव होगा, तो जो फार्मूलाज मैंने लेफ्ट साइड पे लिखे वो क्या हो जाएंगे, वो चेंज हो जाएंगे। फिर एलिवेटर में केस होता है फ्री फॉल का। फ्री फॉल का मतलब होता है कि बॉडी मूव कर रही होती है डाउनवर्ड, किसी भी तरह का अपेरेंट वेट नहीं होता, और उसकी जो एक्सेलेरेशन है वो किसके इक्वल है, जी के। तो ये केस कौन सा एलिवेटर के फ्री फॉल का, यही वाला। तो इस केस में जब आप फार्मूला के अंदर वैल्यूज पुट करेंगे तो नीचे आएगा जी माइनस जी, तो जी माइनस जी जीरो, और कोई भी चीज डिवाइड हो जीरो से तो आंसर क्या आता है, इनफाइनाइट। अलीडार ये डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, आप 2017 का पेपर देखें जरा, कई दफा ऐसे क्वेश्चन आ गए हैं जो आपके टॉपिक से रिलेटेड होते हैं, लेकिन वो डिफरेंट कॉन्सेप्ट को यूज करता है जो आप पढ़ते हो उस लेवल के ऊपर, क्योंकि ए लेवल्स का भी वही टेस्ट होता है, एफएससी वालों का भी वही टेस्ट होता है। एलिवेटर वाला केस ये नहीं है, ये पेंडुलम वाला केस है कि पेंडुलम अगर एलिवेटर में हो तो क्या होगा। और सारे बच्चे इस कहते हैं लेक्चर में MDCAT के नहीं है, तो कई चीजें ऐसी होती हैं जो MDCAT में चांस होता है, लेकिन दूसरे के सिलेबस में वो चीज होती है तो उसको वो हेल्प आउट कर देती है। तो याद रखिएगा कि जब हमारे पास एलिवेटर फ्री फॉल करेगा तो उसका टाइम पीरियड इनफाइनाइट हो जाता है, उसकी फ्रीक्वेंसी जीरो हो जाती है, और फ्रीक्वेंसी के जीरो होने का मतलब होता है कि उसमें किसी भी तरह की वाइब्रेशन नहीं होती, वाइब्रेट करना रुक जाएगी। तो कभी आपसे डायरेक्ट अगर क्वेश्चन फ्री फॉल का पूछे तो आपने ये कंडीशन याद रखनी है कि फ्री फॉल के अंदर हमारे टाइम पीरियड की वैल्यू इनफाइनाइट, यानी वो अपनी वाइब्रेशन कभी मुकम्मल नहीं करेगा, मुकम्मल नहीं करेगा, number of vibrations zero, frequency zero, और फ्रीक्वेंसी जीरो मीन्स उसकी वाइब्रेशन रुक जाएगी। तो अगर ये एलिवेटर की रस्सी टूट जाए तो ये फ्री फॉल का केस है, तो फिर पेंडुलम वाइब्रेट नहीं करता। और ये प्रैक्टिकली आप कर सकते हैं कि अगर आप छत पे खड़े हैं और आपके हाथ में कोई पेंडुलम है, आप उसको छत से ड्रॉप कर दें तो नीचे आते हुए वो पेंडुलम वाइब्रेट नहीं करता। तो फ्री फॉल में चीज़ें वाइब्रेट नहीं करती। तो ये एलिवेटर के केसेस आप लोगों को मैंने बताए, आपको हेल्प आउट कर सकते हैं अगर कोई क्वेश्चन ऐसा आता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई एलिवेटर में एक्सेलेरेट अपवर्ड, एक्सेलेरेट डाउनवर्ड और फ्री फॉल। अब इसी पॉइंट को जो मैंने बताया, इसको अगर मैं एक और जगह यूज करता हूं, अर्थ, अर्थ के अराउंड एक सैटेलाइट रिवॉल्व कर रही है, कितने डिस्टेंस के ऊपर? डिस्टेंस आर के ऊपर। और उस एलिवेटर के अंदर एक पेंडुलम है जिसका अर्थ पे वाइब्रेट करने का जो टाइम पीरियड है वो टी है। अगर हम अपने ऑर्बिटल रेडियस को बढ़ा देते हैं, कितना कर देते हैं? टू आर, और ये सैटेलाइट इस पॉइंट पर आ गए, तो क्या हमारे पास उस पेंडुलम के टाइम पीरियड में चेंज आएगा या नहीं आएगा? अर्थ के अराउंड एक सैटेलाइट रिवॉल्व कर रही है जिसमें एक पेंडुलम सस्पेंडेड है जिसका अर्थ पे टाइम पीरियड टी है। अगर हम उस सैटेलाइट का रेडियस बढ़ाकर टू आर कर देते हैं तो उस पेंडुलम के टाइम पीरियड में क्या चेंज आएगा? बिल्कुल इसका आंसर होगा नो चेंज। और वो नो चेंज का मतलब मैं आपको बता देता हूं, वो ये है, हम जानते हैं कि कोई भी बॉडी जो अर्थ के अराउंड रिवॉल्व कर रही होती है वो फ्रीली फॉलिंग बॉडी होती है। ये बात याद रखनी है। Every body rotating around the earth is freely falling body. और फ्रीली फॉलिंग बॉडी को एक और तरह से भी कहा जा सकता है कि ये कंडीशन कौन सी है, ये है वेट लेसनेस कंडीशन। और वेटलेसनेस कंडीशन को एक और तरह से भी कहा जा सकता है, और वो ये कि उस बॉडी का जो अपेरेंट वेट होता है वो जीरो होता है। रियल वेट जीरो नहीं होता, अपेरेंट वेट जीरो होता है। तो चाहे फ्रीली फॉलिंग बॉडी बोला जाए, चाहे वेटलेसनेस कंडीशन बोला जाए, चाहे body rotating around the earth बोला जाए, इन तमाम का मतलब सेम। इसका मतलब उसका जो टाइम पीरियड है वो पहले भी इन्फिनिटी था, बाद में भी इन्फिनिटी है। मतलब उसमें पहले भी रेडियस आर में भी किसी तरह की वाइब्रेशन नहीं हो सकती क्योंकि फ्रीली फॉलिंग है। और चाहे रेडियस को टू आर करें चाहे टेन आर करें, वो बॉडी हमेशा फ्रीली फॉलिंग रहेगी। तो अगर वो बॉडी फ्रीली फॉलिंग है तो उसमें वाइब्रेशन प्रोड्यूस नहीं कर सकते। तो ये पॉइंट आपने याद रखना है कि फ्रीली फॉलिंग बॉडीज के अंदर वाइब्रेशन प्रोड्यूस नहीं होती, पहले भी इन्फिनिटी और रेडियस के बढ़ाने से भी वो क्या रहेगी, वो इन्फिनिटी ही रहेगी। अब मैं कंक्लूड अगर करता हूं इसके बारे में, पेंडुलम के बारे में, तो जब हम सेंटर ऑफ अर्थ के ऊपर होते हैं तो सेंटर ऑफ अर्थ के ऊपर जी कितना होता है, जीरो। तो अगर सेंटर ऑफ अर्थ के ऊपर हमारे पास जी जीरो है तो याद रखिएगा सेंटर ऑफ अर्थ के ऊपर जी जीरो होने से यहां पर भी आपका जो टाइम पीरियड आएगा वो क्या आएगा, इनफाइनाइट। यहां भी वाइब्रेशन नहीं होगी।
अगर एक एलिवेटर जिसमें पेंडुलम सस्पेंडेड है वो फ्री फॉल कर जाए तो वहां पर भी टाइम पीरियड इनफाइनाइट, वाइब्रेशन नहीं होगी, चाहे वो सेकंड पेंडुलम क्यों ना हो, वाइब्रेट ही नहीं करेगा। और अगर हमारे पास एक बॉडी अर्थ के अराउंड रिवॉल्व कर रही है तब भी वो बॉडी फ्रीली फॉलिंग है, इस केस में भी उसके टाइम पीरियड की वैल्यू कितनी होगी, इनफाइनाइट, और वो बॉडी वाइब्रेट नहीं करेगी। तो ये तीनों पॉइंट्स याद रखिएगा कि अगर कोई एमसीक्यू आता है कि कौन से पॉइंट सिमिलर हैं, जैसे कई दफ़ा कहते हैं pick the odd one out, तो इन तीन पॉइंट्स के ऊपर तो वाइब्रेशन नहीं है, कोई इनके अलावा पॉइंट हो तो उसके बारे में सोचा जा सकता है कि क्या बॉडी वहां वाइब्रेट करेगी या नहीं करेगी। तो उम्मीद है ये पेंडुलम से रिलेटेड जो डिफरेंट केसेस हैं इनका आपको आइडिया हो गया होगा कि किस तरह से हमारे पास इन तमाम केसेस के अंदर कभी लेंथ चेंज होने से टाइम पीरियड चेंज हो रहा है, कभी जी चेंज होने से टाइम पीरियड चेंज हो रहा है, कभी पोजीशन चेंज होने से जो टाइम पीरियड है उसकी वैल्यू में चेंज आ रहा है। अब लास्ट में मैं नेक्स्ट टॉपिक से पहले मैं ग्राफ्स की बात करूंगा कि अगर हम पेंडुलम के ग्राफ्स को ड्रॉ करना चाहें तो उन ग्राफ की शेप हमारे पास किस तरह की होगी। तो लास्ट पॉइंट पेंडुलम से रिलेटेड ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। ग्राफ बनाने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं जो चीज़ आप वेरीफाई कर सकते हैं खुद से वैल्यूज लेकर, अगर कोई फार्मूला हो उसमें सब्स्टिट्यूट करके कि ग्राफ की शेप क्या बनेगी। देखिए हमारे सिलेबस के अंदर जो ग्राफ है उनकी डिफरेंट शेप्स हैं। मैंने फार्मूला शीट में आपसे ग्राफ शेयर भी किए हैं कि अगर हमारे पास दो क्वांटिटीज का रिलेशन इस तरह से हो कि वो पावर वन के साथ हो तो ये लीनियर रिलेशन कहलाता है। तो ऐसे केस में जब लीनियर रिलेशन होगा, पावर वन के साथ रिलेशन हो, तो हमारे पास उन क्वांटिटीज के दरमियान जो ग्राफ होता है वो क्या होता है, स्ट्रेट लाइन। आप कह सकते हैं स्लोप यूनिफॉर्म है। अगर हमारे पास दो क्वांटिटीज के दरमियान रिलेशन पावर वन के साथ नहीं है, है डायरेक्ट, है डायरेक्ट पावर टू के साथ है, इसको बोलते हैं कि हमारे पास एक्सपोनेंट इन्वॉल्व हो गया, पावर इन्वॉल्व हो गई, तो एक्सपोनेंशियल कर्व इसको बोला जाता है। चाहे पावर टू हो पावर थ्री हो, इन तमाम ग्राफ्स को एक्सपोनेंशियल कर्व बोला जाता है। और यहाँ पर अगर मैं ए और बी का ग्राफ ड्रॉ करूंगा तो रिलेशन बी की पावर टू के साथ है, तो यहाँ जो ग्राफ हमारा बनेगा वो स्ट्रेट लाइन ही बनेगा, वो इंक्रीजिंग स्लोप का बनेगा। और जितनी पावर बढ़ती जाती है हमारे पास उतनी ये स्लोप बढ़ती जाती है। ये बात समझ आ गई? दोनों रिलेशन एग्जाम्पल्स आपको मिलती हैं, ऐसे कई ग्राफ हैं जिनमें पावर टू के साथ रिलेशन होता है, और अगर ये पावर टू के साथ रिलेशन ना हो ये पावर थ्री के साथ रिलेशन हो तो फर्क सिर्फ इतना आएगा कि इस ग्राफ की जो स्लोप होगी वो बढ़ जाएगी। नेक्स्ट, अगर मैं इनवर्स ग्राफ की बात करता हूं कि ए का रिलेशन बी के साथ इनवर्स है, याद रखिएगा इनवर्स का ग्राफ हमेशा आपके पास कर्व होता है, चाहे पावर वन के साथ हो, अनलेस हमारे पास स्लोप कांस्टेंट ना हो। और ये एग्जांपल भी आपको मिलती है आगे सिलेबस में, जब हम चैप्टर ट्वेल्व की बात करेंगे तो एक ग्राफ ड्रॉ हम करेंगे जहां पर रिलेशन तो इनवर्स होगा लेकिन ग्राफ स्ट्रेट लाइन होगा। तो अगर मैं यहां पर ग्राफ ड्रॉ करना चाहूं ए और बी, बॉयज लॉ की एग्जांपल ले लें तो ग्राफ कर्व होता है, आइसोथर्म जिसको हम बोलते हैं। तो इनवर्स रिलेशन का ग्राफ कर्व होगा अनलेस परपेंडिकुलर और बेस की रेशो कांस्टेंट ना हो। एग्जाम्पल आगे आएगी जब चैप्टर ट्वेल्व की बात हम करेंगे। और अगर हमारे पास इनवर्स रिलेशन तो हो लेकिन पावर वन से ज्यादा हो जाए, जैसे आइसोथर्मल की जगह अगर एडियाबैटिक प्रोसेस आ जाए तो सेम वही बात जो मैंने ऊपर कही थी, जो ग्राफ होगा उसकी स्लोप में चेंज आ जाएगा, स्लोप बढ़ जाएगी। ये ग्राफ की शेप्स आपको इक्वेशन से पता चलती हैं। अब नेक्स्ट जो हमारे इस टॉपिक से रिलेटेड ग्राफ है उसकी बारी है कि अगर ए का रिलेशन बी के साथ डायरेक्ट तो हो लेकिन अंडर रूट के साथ हो, तो याद रखिएगा जब भी दो क्वांटिटीज का आपस में रिलेशन हो और अंडर रूट इन्वॉल्व हो जाए, स्क्वायर रूट और इवन क्यूब रूट भी इन्वॉल्व हो जाए, तो जो ग्राफ होता है वो पैराबोलिक शेप होता है। पैराबोलिक शेप होगी ग्राफ की, मतलब ये ग्राफ डिक्रीजिंग स्लोप का होगा। तो अब आप इजीली बता सकते हो कि अगर मैं Simple Pendulum में ग्राफ ड्रॉ करता हूं between time period and length of pendulum, तो टाइम पीरियड और लेंथ का आपस में क्या रिलेशन होता है? टाइम पीरियड और लेंथ इनके दरमियान ग्राफ जो होगा वो कौन सा इनमें से बनेगा? ऑब्वियसली आपका आंसर होगा लास्ट जो ग्रीन के अंदर है, क्योंकि टाइम पीरियड का जो फार्मूला है that is two pi under root L over G, और हमारे पास यहाँ लेंथ के साथ जो रिलेशन है वो क्या है, डायरेक्ट है और अंडर रूट के साथ, तो ग्राफ कौन सा होगा, पैराबोलिक शेप का। और ये बताएगा कि time period is directly proportional to under root of length. और एक और बड़ी आपको मजे की चीज बताऊं कि जब हमारे एक्सिस रिवर्स हो जाते हैं तो ग्राफ की शेप उसमें क्या चेंज आता है। सिंपल आप याद रखें कि हमारे पास ग्राफ की शेप में ये चेंज आएगा कि आपने जो ग्राफ बनाया है इसको 90 डिग्री पे रोटेट कर दें। जब ग्राफ को 90 डिग्री पे रोटेट करेंगे, ग्राफ जो पहले डिक्रीजिंग स्लोप था वो इंक्रीजिंग स्लोप का बनना शुरू हो जाएगा। और एक और चीज कि ये ग्राफ है टी का और एल का, जैसे आप बॉयज लॉ में P और V का ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो ग्राफ आपके पास क्या होता है? कर्व। लेकिन जब ग्राफ P और वन ओवर we का हो तो तब हमारे ग्राफ की शेप क्या होती है? Straight line. इसी तरह अगर ग्राफ टाइम पीरियड और अंडर रूट ऑफ लेंथ के दरमियान होगा तो फिर ये ग्राफ हमारे पास क्या होगा? ये स्ट्रेट लाइन होगा, किसी भी तरह का पैराबोला नहीं। उसकी वजह ये कि अब जो अंडर रूट ऑफ लेंथ है ये एक वेरिएबल कंसीडर होगा और इस वेरिएबल की पावर क्या? वन। तो ग्राफ क्या बनेगा इसका? लीनियर स्ट्रेट लाइन बनेगा। आप लोग ग्राफ जो भी हो उसका रिलेशन देखें आपस में क्या है। मैंने आपको सारी एग्जांपल्स ऊपर दे दी हैं जो पॉसिबल आपके पास हैं, उस रिलेशन को देखें। अगर रिलेशन पता चल जाएगा तो इजीली आप जो ग्राफ है उसको ड्रॉ कर सकते हैं। क्लियर? और अगर मैं ये लास्ट ग्राफ जिसकी मैंने बात की है, इस ग्राफ की मैं स्लोप की इंफॉर्मेशन लेना चाहूं तो इस ग्राफ की स्लोप मुझे क्या इंफॉर्मेशन देगी? स्लोप का मतलब होगा perpendicular over base. Perpendicular T है और बेस क्या है? Under root of L. ये क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है? T over under root L. सबसे आसान तरीका होता है इंफॉर्मेशन लेने का कि आप जिन क्वांटिटीज का ग्राफ ड्रॉ कर रहे हो उसके फार्मूला को लिख लो और फिर उस फार्मूला से जो आपको रेशो रिक्वायर्ड है उसको फाइंड करो। तो यहां से अगर मैं टी और अंडर रूट एल की रेशो लिखूंगा तो यह आएगा T over under root of L is equal to two pi over under root of G. तो T over under root L जब मैंने लिया तो मेरे पास ये क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है? ये two pi over under root G की इंफॉर्मेशन दे रहा है और two pi under root G क्या है? वो कांस्टेंट है। इसका मतलब ये ग्राफ जो स्ट्रेट लाइन है जो ये बता रहा है कि इस ग्राफ की कांस्टेंट स्लोप है। वो कांस्टेंट स्लोप क्यों है? क्योंकि जब हमने इसकी रेशो को फाइंड किया स्लोप के लिए तो T over under root L वो एक कांस्टेंट फैक्टर के इक्वल है और वो कांस्टेंट क्या है? Two pi over under root of G. तो ग्राफ की स्लोप हमें बता देती है कि क्या वो हमारे पास यूनिफॉर्म है, नॉन यूनिफॉर्म है, क्या वो किसी कांस्टेंट के इक्वल आएगी या नहीं आएगी। मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं। तो ऊपर ग्राफ था टी का और एल का, जो टी का और एल का ग्राफ था वो ग्राफ स्ट्रेट लाइन क्यों नहीं था, वो ग्राफ कर्व क्यों था, उसकी स्लोप फाइंड करें। तो ये अब आपका काम है, ये आप लोग मुझे इसकी स्लोप फाइंड करके बताएंगे कि अगर आप इसकी स्लोप फाइंड करो तो तब आपका वेरिएबल क्या आएगा। आपको आइडिया हो जाएगा कि जो वेरिएबल आएगा उसमें एक ऐसा फैक्टर इन्वॉल्व हो जाएगा जो कांस्टेंट नहीं है, और जब वो कांस्टेंट नहीं होगा तो हर पॉइंट पे वैल्यू चेंज होने से ग्राफ की जो स्लोप होगी वो भी चेंज हो रही होगी।
क्लियर होगी बात कि हमारे पास जो ग्राफ है उसकी शेप, और मैंने अगर आपको ये कहा यहां पर कि ग्राफ अगर उल्टे कर दिए जाएं, कि जैसे आपके पास ये ग्राफ जो था ये टी का और एल का वो इस शेप का था, अगर आपको एग्जामिनर ये ग्राफ उल्टे करके दे दे कि यहां पर लेंथ दे दे और यहां पर टाइम दे दे, तो आपने करना क्या है, जिस पेपर पे आपने ग्राफ ड्रॉ किया है आप उस ग्राफ को क्या करो, उस ग्राफ को उल्टा करके देख लो, मतलब 90 डिग्री पे रोटेट करो और पेज को उल्टी साइड से देख लो, आपको एग्जैक्ट उस ग्राफ की जो शेप है वो आइडिया हो जाएगा। तो मैं चाहूंगा कि ये चीज़ आप करके देखें अभी प्रैक्टिकली कि अगर आप इस ग्राफ को 90 डिग्री पे रोटेट करेंगे तो 90 डिग्री पे रोटेट करने से ग्राफ की शेप किस तरह की बनेगी। मैं आपके आंसर का वेट कर रहा हूं, ये आप लोग प्रैक्टिकली करके देखें जी। अगर आप लोगों ने ये करके देखा है तो ये ग्राफ की शेप कुछ यूं बनेगी। ये सबसे आसान तरीका है, कोई भी ग्राफ हो, ग्राफ अगर उल्टे कर दिए जाएं, जो ग्राफ आपको पता है उसी को बनाएं, उसको बनाने के बाद उसको रोटेट करें 90 डिग्री पर, और 90 पे रोटेट करने के बाद उसको फ्लिप कर दें, ऑटोमेटिकली ग्राफ जो होगा बन जाएगा। तो पहले ग्राफ अगर आपके पास जो था टी का और एल का, अगर वो डिक्रीजिंग स्लोप था तो रोटेट करने से जो आप ग्राफ बनेगा वो इंक्रीजिंग स्लोप का बन जाएगा, ये फर्क आएगा। और एक स्टूडेंट ने ऊपर पूछा कि हमारे पास ग्राफ टी स्क्वायर का क्या होगा, तो देखें टी का अंडर रूट एल के साथ रिलेशन है, तो दोनों साइड पे स्क्वायर लें तो टी स्क्वायर का एल के साथ रिलेशन है। तो जो ग्राफ हमारे पास टी का और अंडर रूट एल का है स्ट्रेट लाइन, उसी तरह से ग्राफ अगर टी स्क्वायर और एल के दरमियान होगा वो भी क्या होगा, वो स्ट्रेट लाइन होगा। ठीक है, तो ये रूल आप लोगों ने याद रखना है, ये आपको हेल्प करेगा काफी जगहों पर जब भी आप लोगों ने एक्सिस रिवर्स करने होंगे और ग्राफ की शेप को आइडेंटिफाई करना होगा। और रोटेट कैसे करना है आपने, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, यहाँ बता देता हूं। इसको आप रोटेट जो कर रहे होंगे वो यूं रोटेट करेंगे, means anti clockwise. Anti clockwise आप रोटेट करेंगे और उसके बाद उसको फ्लिप कर लेंगे, तो ऑटोमेटिकली आप लोग देखेंगे कि ग्राफ की नई शेप क्या बनेगी। तो इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा डिफरेंट ग्राफ से, आपको आइडिया हो जाएगा कि कैसे चेंज होता है। तो ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन थी और मैंने आपको जनरल भी बता दिया कि जनरल हमारे पास जो ग्राफ होते हैं उनकी शेप किस तरह की होती है। फर्दर जब आगे टॉपिक में आते जाएंगे ग्राफ, हम इसको फर्दर मजीद जो क्लियर है उसको करते जाएंगे। Next, energy conservation in simple harmonic motion.
टाइम पीरियड और जी का आपस में रिलेशन क्या है? जी तो कांस्टेंट है, अगर फर्ज करें जी वेरिएबल है तो इन्वर्स रिलेशन है, तो इन्वर्स आपका ग्राफ बनेगा इसका। जो इन्वर्स ग्राफ आपके पास ऊपर मैंने ड्रॉ किए थे, अगर आप इनको देखें, अगर ये ग्राफ आपके पास जो था डिक्रीजिंग स्लोप, तो ये क्या होएगा, ये इंक्रीजिंग स्लोप की फॉर्म में आ रहा होगा। चलिए अब मैं नेक्स्ट एक जल्दी से टॉपिक डिस्कस करता हूँ। ये MDCAT में जो हमारा प्रेजेंट सिलेबस है उसमें तो मेरा ख्याल है ये टॉपिक नहीं है, लेकिन उसके अलावा जो बाकी टेस्ट के अंदर ये टॉपिक शामिल होता है, uniform circular motion and simple harmonic motion. मेरा आपसे सवाल है कि जब बॉडी सर्कल में रोटेट करती है तो हम कहते हैं कि उसका projection simple harmonic motion show करता है। अगर हमसे ये पूछा जाए कि सिंपल हार्मोनिक मोशन वो कहाँ शो करता है, क्या अलॉन्ग एक्स एक्सिस शो करता है, अलॉन्ग वाई एक्सिस शो करता है, कहाँ शो करता है, तो क्या आप लोग आंसर देंगे? क्वेश्चन मैं रिपीट कर रहा हूँ कि जब बॉडी सर्कल में रोटेट करती है तो हम कहते हैं कि उसका जो प्रोजेक्शन है वो सिंपल हार्मोनिक मोशन को शो करता है। अगर हमसे ये पूछा जाए कि किस एक्सिस के अलोंग शो करता है तो हमारा आंसर क्या होगा? याद रखें कि इसका आंसर क्या है। इसका आंसर ये है कि projection of a body in uniform circular motion along any diameter of a circle, सिर्फ एक्स और वाई एक्सिस नहीं, सर्कल का कोई भी डायमीटर लें तो हमारे पास उसका जो प्रोजेक्शन होगा वो क्या करेगा, that will executes simple harmonic motion. तो रटा नहीं लगाना कि हमारे पास सिर्फ अलोंग वाई एक्सिस होता है या अलोंग एक्स एक्सिस उसकी मोशन सिंपल हार्मोनिक होती है। हम कोई भी एक्सिस डायमीटर ले लें, हर डायमीटर के अलोंग हमारी जो मोशन होगी वो क्या होगी, वो सिंपल हार्मोनिक मोशन होगी। ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है, इसमें किसी भी तरह की गलती नहीं करनी। अब इसको जस्टिफाई अगर हम करें, इसको अगर हम जस्टिफाई करना चाहें तो कैसे करेंगे? देखिए, हम जब अपनी बुक को पढ़ते हैं तो हमारी जो एफएससी की बुक है उसके अंदर जो वो प्रोजेक्शन लेता है वो कहाँ लेता है, अलोंग वाई एक्सिस। अगर आप ए लेवल की किसी बुक को देखें तो ए लेवल की बुक के अंदर वो प्रोजेक्शन अलोंग वाई एक्सिस नहीं लेता, वो अलोंग एक्स एक्सिस लेता है। तो मैं दोनों को आप सबको समझा देता हूँ और थर्ड वन में आपको जनरल भी समझा दूंगा कि अगर ना एक्स लें ना वाई लें तो फिर हमारे पास क्या चेंज आता है। तो तीनों एग्जाम्पल अब देखिएगा कि क्या हमारे पास डिफरेंस आएगा।
अगर तो आपका ऑब्जर्वर यहां पर है और वो देख रहा है अपने सामने, तो ऑब्वियसली उसको जो प्रोजेक्शन नजर आएगा वो किस एक्सिस पे नजर आएगा? उस बॉडी का वाई एक्सिस पे प्रोजेक्शन नजर आएगा। ये हमारी बुक के अंदर है। लेकिन अगर हमारे पास जो ऑब्जर्वर है वो इस जगह पर हो और वो यहां से रहते हुए प्रोजेक्शन को देखेगा तो उसको उसका प्रोजेक्शन बॉडी का कहां नजर आएगा? वो एक्स एक्सिस पे नजर आएगा। इसका मतलब ये ऑब्जर्वर पे डिपेंड करता है कि ऑब्जर्वर किस साइड से उसकी मोशन को देख रहा होता है। अब दोनों में डिफरेंस क्या आएगा? फेज कांस्टेंट का। अगर हमारे पास बॉडी लेट से पॉइंट ए के ऊपर है और ऑब्जर्वर यहां पर है, तो बिल्कुल उसको सामने प्रोजेक्शन कहां नजर आएगा? सेंटर पे। इसका मतलब क्या हुआ, जब हम वाई एक्सिस पे प्रोजेक्शन देखते हैं तो हमारी मोशन स्टार्ट कहां से होती है? मीन से। जब हम वाई एक्सिस पे प्रोजेक्शन को देखेंगे तो हमारी मोशन कहां से स्टार्ट हो रही है? मीन से, क्योंकि स्टार्टिंग पॉइंट पे हमारी डिस्प्लेसमेंट जीरो, तो वाई एक्सिस पे हमारा फेज कांस्टेंट क्या आएगा? जीरो डिग्री। लेकिन जब ऑब्जर्वर यहां पर है, इस जगह बॉडी यहां पर है पॉइंट ए पर, तो उसको प्रोजेक्शन भी तो एक्स एक्सिस पे यही नजर आएगा। तो जिस जगह बॉडी अगर एक्स पर वही प्रोजेक्शन नजर आएगा तो ये मीन पोजीशन तो नहीं है, मीन पोजीशन तो ये है, और ये कौन सी पोजीशन है? एक्सट्रीम। तो फर्क क्या आया? एक्स एक्सिस पे अगर हम प्रोजेक्शन को देखेंगे तो हमारा जो फेज कांस्टेंट होगा अब वो जीरो नहीं होगा, वो 90 डिग्री होगा। ये डिफरेंस है हमारे पास रेफरेंस को चेंज करने का। इसी वजह से हमारी बुक के अंदर जब प्रोजेक्शन को वाई एक्सिस पे देखा तो हमारी जो डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन आती है वो क्या आती है? X is equal to x naught sine theta. हमारी जो वेलोसिटी की इक्वेशन आती है वो क्या आती है? V is equal to v naught cos theta. और हमारी जो एक्सेलरेशन की इक्वेशन आती है वो क्या आती है? A is equal to minus a naught sine theta. और मैंने इस यूनिट के स्टार्ट में बताया था कि अगर हमारी मोशन मीन से स्टार्ट ना हो, हमारी मोशन स्टार्ट हो एक्सट्रीम से, तो हमारी इक्वेशंस चेंज हो जाती हैं। फिर x is equal to x naught sine theta नहीं आता, फिर x is equal to x naught cos theta आता है। इसी तरह से हमारे पास वेलोसिटी की इक्वेशन भी चेंज हो जाएगी, और फिर वेलोसिटी की इक्वेशन क्या बनेगी? V is equal to minus v naught sine theta. और एक्सेलरेशन की इक्वेशन अगर बनाएंगे तो वो कॉस को उल्टा करके नेगेटिव ले लेंगे, a is equal to minus a naught cos theta. तो Uniform Circular Motion कहीं पर भी हो, वो अलोंग x भी हो सकती है, अलोंग y भी हो सकती है, और इवन अगर मैं x और y दोनों को छोड़ देता हूं और दोनों के अलावा मैं अपना रेफरेंस कोई और ले लेता हूं, तो क्या चेंज आएगा? सिर्फ और सिर्फ फेज कांस्टेंट की वैल्यू में चेंज आएगा। तो तीसरी मैं एग्जांपल आपको देता हूं, अब देखिएगा कि हमारे पास क्या होगा। वही सर्कुलर पाथ जो पहले ड्रॉ किया, अब भी उसका सेंटर हमारे पास वही है। अब फर्क बस इतना होगा कि ऑब्जर्वर ना तो अब एक्स से देखेगा ना वाई से देखेगा। फर्ज करें ऑब्जर्वर यहां पर है, इस जगह। जब ऑब्जर्वर यहां से देखेगा तो उसके सामने, बिल्कुल सामने नॉर्मल ये बनेगा वो डायमीटर, जिस डायमीटर के अलोंग अब वो प्रोजेक्शन को देखेगा। तो अगर बॉडी पॉइंट ए पर होगी तो उसको उसका प्रोजेक्शन एग्जैक्टली उसके सामने नजर आएगा। तो अब देखें ये पॉइंट जो मैंने एक्स जो लिखा, ये ना तो आपके पास मीन पोजीशन है और ना ये एक्सट्रीम पोजीशन है। तो क्या कहेंगे हम? कहेंगे कि इस पॉइंट के ऊपर हमारा जो फेज कांस्टेंट होगा वो क्या होगा? वो ग्रेटर होगा जीरो से, लेकिन वो लेसर होगा 90 से। और इसके लिए हमारी जो जनरल इक्वेशन होती है वो क्या बनती है? हमारी जनरल इक्वेशन बनती है x is equal to x naught sine phi plus theta. Maryam Shahzadi first lecture देखें ऑसिलेशन का, आपको आइडिया हो जाएगा कि माइनस क्यों लेते हैं। ये सारी चीजें मैंने वहां पर एक्सप्लेन की थी। तो ये पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को कि हमारे पास जो सर्कुलर मोशन है उसमें हम जब कहते हैं कि बॉडी एग्जीक्यूट करती है सिंपल हार्मोनिक मोशन, तो वो सिर्फ एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस पे नहीं होता, वो किसी भी डायमीटर के अलोंग हो सकता है। ये पॉइंट क्लियर है? और इक्वेशंस में चेंज आएगा। ये इक्वेशन तब है जब बॉडी की मोशन स्टार्ट कहां से हुई? मीन से। जब फेज कांस्टेंट कितना है? जीरो। जब हम प्रोजेक्शन कहां देख रहे हैं? वाई एक्सिस पे। ये इक्वेशंस कब यूज होती हैं? जब मोशन स्टार्ट होती है एक्सट्रीम से, जब फेज कांस्टेंट कितना होता है? 90, और हम अपने प्रोजेक्शन को एक्स एक्सिस पे देख रहे होते हैं। और इस इक्वेशन से फर्दर इक्वेशंस बनेगी, उससे हमारा कंसर्न नहीं है, वो डिपेंड करेगा वैल्यू पे। ये कब है? ये हमारे पास along any diameter of circle है, कोई भी डायमीटर इसमें हो सकता है। तो ये आपके पास ओवरऑल टॉपिक था। ऑब्वियसली हम डेरिवेशन की तरफ तो नहीं जाएंगे कि डेरिवेशन इसकी क्या है, उसको आप देख लीजिएगा।
कि हमारे पास किस तरह से ये ड्राइव हो रहे होते हैं, उसमें रिजल्ट्स आपको पता चल जाएंगे कि हम चाहे बात कर रहे होते हैं वेलोसिटी की इस प्रोजेक्शन के, चाहे हम बात कर रहे होते हैं एक्सेलेरेशन की, दोनों केसेस के अंदर हमारा परपेंडिकुलर कंपोनेंट इन्वॉल्व हो रहा होता है डिपेंडिंग अपॉन द एंगल, जो हमारी बुक के अंदर है। परपेंडिकुलर कंपोनेंट होता है वेलोसिटी का, और इसी तरह एक्सेलेरेशन का भी परपेंडिकुलर कंपोनेंट होता है जहां से ये डेरिवेशन आ रही होती है। खिजर ये कॉन्सेप्चुअल नहीं है, ये आप लोग एफएससी में पढ़ते हैं। एफएससी में असल में हमारा माइंडसेट सिर्फ ये होता है कि एफएससी में मार्क्स लेने हैं। हम ये नहीं सोचते कि एफएससी करने के बाद हमने आगे एंट्री टेस्ट भी देना है। अगर हमारे माइंड में हो कि हमने आगे एंट्री टेस्ट भी देना है तो फिर हम उसको उसी तरह से पढ़ें जैसे पढ़ना चाहिए, जो हक है। तो अगर आप लोगों के छोटे बहन भाई हैं तो उनको अभी से कहें, उनको अभी से कहें कि एफएससी को प्रॉपर तरह से पढ़ें। अगर वो प्रॉपर तरह से पढ़ेंगे तो तभी जाकर उनके कॉन्सेप्ट्स बेहतर होंगे। कैफ मिर्जा किस जगह वेलोसिटी के साथ नेगेटिव आना है वो पॉइंट बताएं। ये सारी जो नेगेटिव साइन थे, पॉजिटिव साइन थे, ये मैंने आप लोगों को बताए थे फर्स्ट लेक्चर के अंदर, तो फर्स्ट लेक्चर को देखिएगा, आपको आइडिया हो जाएगा। क्लियर? तो ये हमारे पास Uniform Circular Motion से रिलेटेड जो केस था। पास्ट पेपर में इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आ चुका है, मैं वो क्वेश्चन आपसे यहाँ पर डिस्कस करना चाहूँगा। वो पास्ट पेपर में क्वेश्चन जो था वो बेसिकली डिस्प्लेसमेंट का जो फार्मूला है x is equal to x naught sine theta, उससे रिलेटेड था। कोशिश कर रहा हूँ कि वो मुझे क्वेश्चन मिल जाए ताकि मैं आपसे एग्जैक्टली वो क्वेश्चन यहाँ पूछूं, तो अब आपको आइडिया हो जाएगा कि हमारे पास ये जो फार्मूलाज हमने लिखे हैं इसको किस तरह से यूज़ करना है। जी 2017 का ये क्वेश्चन था। मैं स्टेटमेंट पूरी नहीं लिखूंगा, उसके मेन पॉइंट्स लिखूंगा, आपने वहां से आइडिया लगाना है कि हमारे पास डेटा क्या है। बल्कि मैं लिख देता हूं statement. Angular displacement of a point moving in a circle 10 centimeter when displacement of projection of this point along Vertical diameter of circle is 8.66 centimeter will be. ये MDCAT 2017 का क्वेश्चन है। मैं इसके ऑप्शंस भी लिख देता हूँ, जो ऑप्शन उसमें थी 30 डिग्री थी, 45 डिग्री, 60 डिग्री और इसके अलावा 70 डिग्री। अब इस क्वेश्चन को जब पढ़ें तो आपको जो ऊपर टॉपिक मैंने ये बताया है ये क्लियर हो जाता है कि टॉपिक से रिलेटेड ये क्वेश्चन कैसे पूछा। कहता है कि आपने एंगुलर डिस्प्लेसमेंट को फाइंड करना है, किसका, एक पॉइंट का जो मूव कर रहा है एक सर्कल में, और सर्कल का जो रेडियस है वो 10 सेंटीमीटर है। तो ये जो 10 सेंटीमीटर मेंशन उसने किया ये बेसिकली क्या है, ये उसका रेडियस है। और हम जानते हैं कि सर्कल का जो रेडियस है वो एम्पलीट्यूड है, क्योंकि अगर हम इस बॉडी के देखें तो ये अगर सर्कल का रेडियस तो यही इसका एम्पलीट्यूड है, चाहे अलोंग एक्स देखें चाहे अलोंग वाई देखें। और फिर साथ उसने ये कहा कि जब प्रोजेक्शन की जो डिस्प्लेसमेंट है उस पॉइंट के ऊपर, कहाँ, अलोंग वर्टिकल डायमीटर, तो अलोंग वर्टिकल डायमीटर से आपको हिंट मिल गया कि हम प्रोजेक्शन को वाई एक्सिस पे देख रहे हैं। कहाँ देख रहे हैं, वाई एक्सिस के ऊपर। और कितनी डिस्प्लेसमेंट है, 8.66 सेंटीमीटर, यानी ये हमारे पास किसकी वैल्यू है, ये एक्स की वैल्यू है। तो क्वेश्चन को आप अगर देखें तो क्वेश्चन में उसने स्पेसिफिकली बताया है वर्टिकल डायमीटर। तो अगर ये वर्टिकल डायमीटर है तो इसका मतलब हमारा फार्मूला यूज होगा x is equal to x naught sine theta. और अगर वो कह देता वर्टिकल की जगह हॉरिजॉन्टल डायमीटर तो फिर आता x is equal to x naught cos theta. अब यहां पर डाटा आपके पास है, x भी है x not भी है, सिंपल आप उनको सब्स्टिट्यूट करें। x की वैल्यू कितनी है, टेन, सॉरी 8.66, और जो हमारे पास x not है वो है 10, तो ये आ गया साइन थीटा। तो यहाँ सॉल्व अगर आप करते हैं तो साइन थीटा इक्वल आ जाएगा 8.66 डिवाइड बाय 10, और ये होता है 0.866। और 0.866 का मतलब मैंने बताया था आपको वैल्यूज में अंडर रूट थ्री बाई टू होता है। तो साइन किस एंगल पे आंसर अंडर रूट थ्री बाई टू देता है, 60 डिग्री पर। अगर इस क्वेश्चन में एग्जामिनर वर्टिकल डायमीटर की जगह आपको हॉरिजॉन्टल डायमीटर देता तब आंसर क्या आता? अगर एग्जामिनर इस क्वेश्चन में आपको वर्टिकल डायमीटर की जगह हॉरिजॉन्टल डायमीटर देता तब आंसर क्या आता? जी, अगर हॉरिजॉन्टल डायमीटर देता फिर 30 आता। क्यों? तब आप x is equal to x naught cos theta use करते और तब cos theta की जो वैल्यू आती वो पॉइंट एट डबल सिक्स यानी under root three by two आती, और cos under root three by two किस एंगल पे देता है? 30 डिग्री पर देता है। तो अगर ये 2017 में क्वेश्चन आया था तो ये ऐसा क्वेश्चन दोबारा भी आ सकता है। लाजमी नहीं है कि आपके पास ये क्वेश्चन सिर्फ डिस्प्लेसमेंट का है, सेम ऐसा क्वेश्चन डिस्प्लेसमेंट के अलावा वेलोसिटी का भी आ सकता है और इवन एक्सेलेरेशन का भी आ सकता है। तो ये नहीं सोचना कि सिर्फ और सिर्फ हमारे पास ये डिस्प्लेसमेंट का क्वेश्चन ही आएगा, वेलोसिटी भी आ सकता है, एक्सेलेरेशन भी पूछा जा सकता है। एक बड़ा मैं आसान सा आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, दो क्वेश्चन मैंने आपके सामने लिखे हुए हैं, इन क्वेश्चंस के आंसर दें। अब कौन सा फार्मूला यहाँ पर यूज होगा? देखें फार्मूला कौन सा यूज होता है ये डाटा हमें बताता है। ऐसा फार्मूला जिसमें we not, x not और टाइम पीरियड, अगर टाइम पीरियड ना हो तो कोई ऐसा वेरिएबल हो जिससे टाइम पीरियड कैलकुलेट हो जाए, तो वो फार्मूला है V naught is equal to X naught omega. और ओमेगा किसके इक्वल होता है? ओमेगा इक्वल होता है 2 पाई ओवर टाइम पीरियड के। तो जो डाटा था उसे डाटा से पता चला कि फार्मूला क्या यूज होना है, तो यहाँ से ये फार्मूला टाइम पीरियड का आपके पास क्या आ जाएगा, 2 pi X naught over V naught. तो ये फार्मूला तब यूज होगा जब आपके पास वेरिएबल्स एक्स नॉट और we not given हो और टाइम रिक्वायर्ड हो। तो एक्स नॉट 5 है, we not हमारे पास 25 है, क्या रिजल्ट आ जाएगा 1 ओवर फाइव। तो answer is 2 by five pi second. अब सेकंड क्वेश्चन में आपको पता चल गया कि कौन सा फार्मूला यूज होना है, जहां ए ओमेगा और एक्स आता हो, तो ये फार्मूला होगा A is equal to omega square X. Omega किसके इक्वल है, 2 पाई ओवर टाइम पीरियड के। तो यहां पर अगर आप स्क्वायर ले लेते हैं तो यह आपके पास आ जाएगा 4 pi square over T square into X. तो रिक्वायर्ड क्या है, टी। क्रॉस मल्टीप्लाई करके स्क्वायर लें, मैं डायरेक्ट लिखूंगा तो 2 pi under root X over A. तो बिल्कुल मिलता जुलता फार्मूला है पेंडुलम और वर्टिकल मैस स्प्रिंग सिस्टम जैसा। वहां पर एक्स ओवर जी या एल ओवर जी था, यहाँ एक्स ओवर ए। अब वैल्यूज पुट कर दें, हमारे पास जो एक्स है वो कितना है 4 और ए कितना है 16।
एक्स फोर और ए हमारे पास क्या है सिक्सटीन, तो ये आपके पास वन ओवर फोर, फोर का अंडर रूट टू, तो टू कैंसिल हो जाएगा, तो टाइम पीरियड की वैल्यू क्या आ जाएगी, पाई सेकंड आ जाएगी। तो ये सिंपल से क्वेश्चन है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इन ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व हमने किन फार्मूला से करना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे energy conservation in simple harmonic motion की। क्वेश्चन उसके कल हम करेंगे, आज हम उसके जो बाकी फार्मूलाज और ऐसी चीज़ें हैं जो हमें पता होनी चाहिए क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, उनकी बात हम करेंगे। तो लास्ट हमारा आज का टॉपिक होगा ये energy conservation in simple harmonic motion. हमारी बुक में ये टॉपिक जो डिस्कस हुआ है ये स्पेसिफिकली डिस्कस हुआ है मास स्प्रिंग सिस्टम के लिए, क्योंकि पेंडुलम के केस में अगर हम लोगों ने अब Energy Conservation का टॉपिक हमारी बुक में जो डिस्कस हुआ है वो स्पेसिफिकली मास स्प्रिंग सिस्टम के लिए हुआ है, पेंडुलम के लिए नहीं हुआ। और रीज़न बड़ी सिंपल है, पेंडुलम को सॉल्व करने के लिए हमें इन फार्मूलाज की ज़रूरत नहीं है, हम simple law of conservation of energy से कर सकते हैं। हम देखेंगे कि पेंडुलम एक हाइट पर गया, फॉल हुआ, उसकी पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक में कन्वर्ट होगी, उसकी वेलोसिटी कैलकुलेट हो जाती है। इसके फार्मूलाज डिफरेंट है, जिस वजह से हम इसको स्टडी करते हैं। अब Energy Conservation के टॉपिक के लिए हम लोग कुछ पॉइंट्स इसमें लेंगे। वो पॉइंट कौन कौन सा है? हमारे पास एक इसकी है मीन पोजीशन ओ, जिस पॉइंट के ऊपर डिस्प्लेसमेंट जीरो। एक हम पॉइंट इसमें लेंगे एक्सट्रीम, जहां पर डिस्प्लेसमेंट हमारे पास है मैक्सिमम। और थर्ड पॉइंट मैं जो लूंगा, ना वो मीन है ना वो एक्सट्रीम है, वो है इंस्टेंटेनियस। क्योंकि सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि हमें इंस्टेंटेनियस के फार्मूलाज पता हो। अगर हमें इस टॉपिक में इंस्टेंटेनियस पॉइंट के ऊपर फार्मूलाज पता है, हम इजीली मैक्सिमम और बाकी केसेस को डिस्कस कर सकते हैं। तो इंस्टेंटेनियस का मतलब होगा कि जब x आपका ज़ीरो से ग्रेटर है और x not से लेसर है। अब इन तीन पॉइंट्स के ऊपर हम वेरिएबल्स कौन से डिस्कस कर रहे होंगे? हम डिस्कस कर रहे होंगे पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी को तो करेंगे, लेकिन हम उससे पहले अपने टेबल के अंदर वेरिएबल दो ऐड कर लेते हैं, तीन बल्कि और, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी और एक्सेलेरेशन को भी।
और इनके अलावा हम बात करेंगे इन पॉइंट्स के ऊपर पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी और फिर ओवरऑल हम टोटल एनर्जी की बात करेंगे। आप जानते हैं जब स्प्रिंग को स्ट्रेच किया जाता है, स्प्रिंग स्ट्रेच होगा तो मीन से एक्सट्रीम जाते हुए work done against elastic force है, उसमें पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होती है, वर्क डन नेगेटिव, और फिर वही हमारे पास जो पोटेंशियल एनर्जी है काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होती है और ये बॉडी वापस मीन पोजीशन की तरफ जाता है। अब रिवाइज करने की बारी है, इन पॉइंट्स के ऊपर ये फार्मूलाज क्या होंगे। इंस्टेंटेनियस अगर बात करूं सबसे पहले तो मीन से मोशन स्टार्ट हुई, डिस्प्लेसमेंट का formula x is equal to x naught sine theta, और मैं ओमेगा की फॉर्म में लिखूं तो ओमेगा टी। वेलोसिटी की बात करें तो v is equal to v naught cos of theta या कॉस ओमेगा टी। एक्सेलरेशन की बात करें तो a is equal to minus a naught sine omega t. अब potential energy, kinetic energy. Potential energy instantaneous का फार्मूला क्या होता है? Instantaneous potential energy is equal to half time k x square. और अगर मैं इंस्टेंटेनियस काइनेटिक एनर्जी की बात करूं तो इसका फार्मूला पास्ट पेपर में आ चुका है कि इंस्टेंटेनियस काइनेटिक एनर्जी का रिलेशन। तो आसान रिलेशन पहले मैं लिखता हूं, वो तो ये है x naught square minus x square, जिससे आप रिजल्ट्स इजीली फाइंड कर लेते हो। लेकिन इसका जो दूसरा रिजल्ट है वो इसी से आया, और वो क्या है कि अगर मैं ब्रैकेट में से एक्स नॉट स्क्वायर कॉमन ले लूं तो फिर ये क्या बन जाएगा, one minus x square over x naught square. और ये दूसरा फार्मूला मैंने जो लिखा ये पास्ट पेपर में आ चुका है इंस्टेंटेनियस काइनेटिक एनर्जी का। अब बारी है टोटल एनर्जी की। अगर मैं इस इंस्टेंटेनियस पॉइंट के ऊपर टोटल एनर्जी को फाइंड करना चाहूं तो मैं क्या करूंगा, मैं सिंपली पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी इन दोनों को ऐड कर दूंगा। तो आप इनको ऐड करके चेक कर सकते हैं, जो टोटल एनर्जी हमारे पास आएगी किसी भी इंस्टेंटेनियस पॉइंट के ऊपर वो क्या आएगी, वो आएगी हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर। इसका मतलब ये हुआ कि मैं स्प्रिंग सिस्टम में हर पॉइंट के ऊपर टोटल एनर्जी कितनी होती है, हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर। चाहे मीन है, चाहे एक्सट्रीम है और चाहे इंस्टेंटेनियस है, हर पॉइंट की टोटल एनर्जी की वैल्यू ये रहती है। अब आए मीन पोजीशन के ऊपर। मीन पोजीशन के ऊपर हमारी जो डिस्प्लेसमेंट होती है वो जीरो होती है, वेलोसिटी हमारी क्या होती है, मैक्सिमम।
एक्सेलेरेशन क्या होती है? जीरो। अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो, पोटेंशियल एनर्जी भी मिनिमम बोलेंगे इसको, और क्या होएगी? जीरो होगी। और अगर मैं काइनेटिक एनर्जी की बात करूं तो काइनेटिक एनर्जी का जो फार्मूला है, जब आप उसके अंदर x को जीरो पुट करोगे तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम आएगी equal to half K x naught square. और अगर मैं यहाँ पर इस पोटेंशियल एनर्जी को और काइनेटिक एनर्जी को ऐड करूंगा तो मेरे पास मीन पॉइंट के ऊपर भी total energy half K x naught square के इक्वल आएगी। अब आ जाएं एक्सट्रीम पॉइंट के ऊपर। एक्सट्रीम पॉइंट के ऊपर डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होती है, वेलोसिटी जीरो होती है और एक्सेलेरेशन भी मैक्सिमम होती है, चाहे वो पॉजिटिव नेगेटिव, उन साइंस की तरफ मैं नहीं जा रहा। पोटेंशियल एनर्जी, अगर डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम है तो पोटेंशियल एनर्जी भी एक्सट्रीम पर मैक्सिमम, एक्स की जगह आप एक्स नॉट पुट करेंगे हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर। और काइनेटिक एनर्जी की बात अगर करें तो यहाँ पर मिनिमम, क्योंकि एक्स एक्स नॉट आएगा तो ये डिफरेंस जीरो, काइनेटिक एनर्जी जीरो। और अगर मैं यहाँ पर इन दोनों का सम लेता हूँ तो अब भी total energy half time K x naught square के इक्वल है। तो ये फार्मूलाज हमारे पास हैं पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी और टोटल एनर्जी के, जो आपने याद रखने हैं न्यूमेरिकल्स के लिए। फिर ग्राफ भी तभी बनते हैं जब आपको ये फार्मूलाज पता होंगे। आप इन फार्मूलाज में रिलेशन देखेंगे कि किस पावर के साथ रिलेशन है, उसके अकॉर्डिंगली आप उसका ग्राफ प्लॉट करते हैं कि ग्राफ की शेप कैसी होगी। अब ये तो हो गया हमारे पास डिफरेंट पॉइंट्स के ऊपर इनकी वैल्यूज। अब मेरा आपसे सवाल एक है, क्या टोटल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी या काइनेटिक एनर्जी वाइब्रेटिंग बॉडी की फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है? क्या टोटल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है? और अगर करता है तो क्या रिलेशन है? जी, अगर करता है तो क्या रिलेशन है? डायरेक्ट है, इनवर्स है, पावर वन के साथ है, पावर टू के साथ है?
जी, दो आंसर मुझे मिले हैं और दोनों से ये पता चल रहा है कि फ्रीक्वेंसी की पावर टू के साथ रिलेशन है और डायरेक्ट है, और यही इसका आंसर है। तो याद रखिएगा फ्रीक्वेंसी के चेंज करने से total energy, kinetic energy, potential energy change होती है। और अगर मैं कहूँ कैसे, तो देखिए ओमेगा हमारे पास इक्वल है अंडर रूट के ओवर एम के। अगर मैं यहाँ पर स्क्वायर लेता हूँ तो ओमेगा स्क्वायर इक्वल आ जाएगा के ओवर एम के। तो यहाँ से अगर स्प्रिंग कांस्टेंट की value in terms of omega लिखें तो वो ओमेगा स्क्वायर एम है। तो ये जो आपने के की वैल्यू फाइंड की, इसको टोटल एनर्जी के फार्मूला के अंदर रिप्लेस कर दें। तो टोटल एनर्जी क्या है, हाफ टाइम के एक्स स्क्वायर, तो के की जगह पर आ जाएगा omega square m x naught square. तो ये टोटल एनर्जी का फार्मूला आप लोग देखें तो आपको आइडिया होगा कि ओमेगा के स्क्वायर के साथ रिलेशन है। तो ओमेगा किसके इक्वल है, टू पाई एफ के। टू का स्क्वायर फोर, फोर टू से कैंसिल होगा, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, तो यह आएगा two pi square f square m into x naught square. और टाइम पीरियड की फॉर्म में two pi square m x naught square over t square. तो total energy depends upon frequency of vibrating body, और रिलेशन क्या है फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर से डायरेक्ट, और टाइम पीरियड के स्क्वायर के साथ इसका रिलेशन क्या है, वो इनवर्स है। तो ओवरऑल तो हम ये कह रहे हैं कि हमारे पास ये कंजर्व है, बिल्कुल कंजर्व है, लेकिन जब वाइब्रेटिंग बॉडी की फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली मैग्नीट्यूड ने तो चेंज होना है, इसमें कोई डाउट नहीं है, वो चेंज होती है और ये रिलेशन आपके सामने है। नेक्स्ट मैं आपको एक फार्मूला दो बताना चाहूंगा पोटेंशियल के और काइनेटिक के in terms of cos theta और in terms of sine theta, कि अगर आप लोगों को थीटा की वैल्यू पता हो तो थीटा की वैल्यू से भी आप बता सकते हैं कि पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी और काइनेटिक एनर्जी क्या होगी। अब वो फार्मूलाज क्या हैं, आप लोग जानते हैं कि पोटेंशियल एनर्जी का डिस्प्लेसमेंट के स्क्वायर के साथ रिलेशन होता है और काइनेटिक एनर्जी का वेलोसिटी के स्क्वायर के साथ रिलेशन होता है। अब पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला हमारे पास है हाफ के एक्स का स्क्वायर, और काइनेटिक एनर्जी अगर मैं के की फॉर्म में ना लिखूं तो मैं वेलोसिटी की फॉर्म में लिखूं तो हाफ एम वी स्क्वायर है। इन दोनों फार्मूलाज में एक्स और वी को रिप्लेस कर दें, एक्स को रिप्लेस कर दें और वी को रिप्लेस कर दें। एक्स किसके इक्वल होता है, एक्स होता है एक्स नॉट कॉस थीटा और वी होता है, सॉरी कॉस थीटा नहीं, हम मीन से स्टार्ट कर रहे हैं तो x x naught sine theta लिखेंगे।
अगर एक्सट्रीम होता तो फिर कॉस आता। और वेलोसिटी क्या होगी? We not cos theta. तो जब आप इन फार्मूलाज में एक्स और वी को रिप्लेस करेंगे तो ये दोनों फार्मूलाज चेंज हो जाएंगे। ये फार्मूला क्या बन जाएगा? Potential energy is equal to half K X naught square cos square theta, और काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला बन जाएगा one over two M V naught square. फिर मैंने गलती कर दी, कॉस स्क्वायर थीटा नहीं साइन स्क्वायर थीटा, और वेलोसिटी में कॉस आता है तो यहां पर आएगा कॉस स्क्वायर थीटा। अब इन दोनों फार्मूलाज को अगर आप देखो तो हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर और half M V naught square, ये क्या है? ये मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी या मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी है। तो दो फार्मूलाज अब आपके पास आ गए, एक आ गया कि potential energy is equal to maximum potential energy times sine square theta, और ये फार्मूला आपके पास आ गया kinetic energy is equal to maximum kinetic energy times cos square theta. तो जैसे थीटा की वैल्यू से आप डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी फाइंड कर सकते हो, तो ये जो मैंने फार्मूलाज लिखे इन जगहों पर आप थीटा अगर आप पुट करो तो आप पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी को भी फाइंड कर सकते हो। टोटल एनर्जी तो कांस्टेंट है, वो हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर के इक्वल ही होगी, उसको फाइंड करने की जरूरत नहीं है। मेनली हमें फाइंड ये करना होता है कि थीटा की वैल्यू चेंज होने से पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी क्या चेंज होगी। और मैं बता दूं ये बात, ये दोनों फार्मूलाज इंस्टेंटेनियस के लिए हैं। क्लियर? जैसे थीटा अगर मैं कहूं थर्टी तो साइन थर्टी वन बाई टू, तो वन बाई टू का स्क्वायर वन बाई फोर, तो पोटेंशियल एनर्जी वन फोर्थ होगी और काइनेटिक कितनी होगी? थ्री फोर्थ। मैं आपको एग्जाम्पल इसकी दूं इन फार्मूलाज की कि if theta is pi by six यानी थर्टी डिग्री, और इवन टाइम की फॉर्म में भी कह सकते हो आप, ओमेगा थीटा की जगह ओमेगा टी पुट कर दो। If time is T by twelve तो इन पॉइंट्स पे पोटेंशियल और काइनेटिक क्या है? पोटेंशियल देखें क्या आएगी, मैक्सिमम पोटेंशियल जो हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर है, और साथ यहां पर आ जाएगा साइन थीटा, और एंगल यहां पर क्या है थर्टी, तो ये आ जाएगा होल स्क्वायर। साइन थर्टी क्या होता है वन बाय टू, तो इससे क्या पता चला कि इस पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी जो है वो मैक्सिमम एनर्जी के वन फोर्थ के इक्वल है। और अगर मैं इस पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी की बात करूं इस एंगल के ऊपर, तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम टाइम्स यहाँ आएगा कॉस थर्टी होल स्क्वायर, और कॉस थर्टी की वैल्यू हमें पता है कि कितनी है, अंडर रूट थ्री बाई टू। ये डायरेक्ट भी आप कह सकते थे कि अगर पोटेंशियल वन फोर्थ है तो इस पॉइंट के ऊपर काइनेटिक क्या है, वो थ्री बाय फोर है, वो थ्री फोर्थ हो जाएगी।
ये फार्मूलाज बिल्कुल आप सीक्वेंस में लिखकर याद करें, क्योंकि जहाँ फार्मूलाज पता होंगे तो तभी इसके क्वेश्चन सॉल्व होंगे। अब ऊपर एक क्वेश्चन पूछा था कैफ ने या खिजर ने कि किस पॉइंट के ऊपर हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी इक्वल होते हैं। तो अब आपको आंसर पता चल जाएगा कि वो किस पॉइंट पे इक्वल होंगे, 45 डिग्री पर, क्योंकि साइन 45 और कॉस 45 इक्वल होते हैं। तो 45 डिग्री पर पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी इक्वल होगी। और 45 क्या होता है, पाई बाय 4 टी बाय 8। तो ये फार्मूलाज जो हैं ये आपको हेल्प करेंगे ऐसी वैल्यूज को फाइंड करने के लिए। क्लियर है ये फार्मूलाज? ऊपर एक पॉइंट मैं बता दूं, जिस पॉइंट के ऊपर आप कहते हैं ना कि काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम है या पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है, आप कह सकते हैं कि जब काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम है तो ये टोटल एनर्जी के इक्वल है, और जब पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है तो ये भी टोटल एनर्जी के इक्वल है। तो ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है कि जो मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी होती है या मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होती है ये टोटल एनर्जी के इक्वल है और इसकी वैल्यू हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर के इक्वल है। तो अगर इसकी वैल्यू टोटल एनर्जी के इक्वल है तो मैं यहाँ पर भी रिप्लेस कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर ये कह सकता हूँ कि मेरी पोटेंशियल एनर्जी टोटल एनर्जी का 1/4 है और मेरी काइनेटिक एनर्जी टोटल एनर्जी का 3/4 है, और होना भी चाहिए, तभी टोटल एनर्जी हमारे पास 1 फैक्टर बनता है, one by four plus three by four is equal to one. और जो पॉइंट मैंने एंगल का बताया था वो यहाँ दोबारा बता दूं कि जब हमारे पास एंगल या फेज हम बोलेंगे इसको, ज़्यादा प्रेफरेबल है कि फेज 45 डिग्री होगा जिसको पाई बाय 4 कहते हैं, और टाइम हमारा कितना होगा, टी बाय एट। तो इस पॉइंट के ऊपर हम जानते हैं कि कॉस 45 और साइन 45 इक्वल होते हैं 1 ओवर अंडर रूट टू। तो फार्मूलाज को जब यूज करेंगे तो इस पॉइंट पे इंस्टेंटेनियस पोटेंशियल एनर्जी और इंस्टेंटेनियस काइनेटिक एनर्जी इक्वल होंगे। फातिमा इमरान ये करेंगे सॉल्व, अभी क्वेश्चन हमने करने हैं, हौसला किया करें। मैंने आपको बार बार समझाया आप लोगों को कि वेट किया करें अनलेस टॉपिक ख़त्म ना हो जाए। आपके सवाल अगर नहीं एड्रेस होंगे फिर आप लोग पूछें, जो अगर एड्रेस हो जाते हैं तो फिर पूछने की मेरा ख्याल है ज़रूरत नहीं है। लास्ट पॉइंट आज का, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, कि हम Energy Conservation को ग्राफिकली कैसे रिप्रेजेंट करते हैं।
अभी तक आप लोगों की एक आदत नहीं बनी कि जब एक चीज़ पढ़ा रहा हूँ तो उस पढ़ाने के दौरान सवाल ना पूछा करें, वेट किया करें। आप लोग बस मैं पढ़ा रहा होता हूँ एक टॉपिक का, उसके बीच में आप लोगों को क्वेश्चन याद आते हैं पूछ लेते हैं, उसको लिख लिया करें और बाद में पूछा करें। और ये आपके हैबिट आगे काम आनी है। अगर आप लोग आगे मेडिकल कॉलेजेस में जाते हैं तो मेडिकल कॉलेजेस में आपको कोई भी प्रोफेसर, कोई डॉक्टर आपको ऐसे सवाल नहीं पूछने देगा कि आप रैंडमली बस जहाँ दिल करे आप सवाल पूछ लें। तो वेट करना होता है, जो पढ़ा रहा होता है, जो बता रहा होता है, इसकी बात को कंप्लीट होने दिया करें, फिर अपने सवाल को उसके आगे रखा करें। ये सबसे बेहतरीन तरीका होता है हर जगह, सिर्फ पढ़ाने में नहीं, ओवरऑल अगर आप किसी से बात कर रहे हैं तब भी दूसरे की बात को सुनने की आदत बनाएं। अब Energy Conservation के अंदर हम दो तरह के ग्राफ को डिस्कस करेंगे। एक हम जो ग्राफ डिस्कस करेंगे वो ग्राफ हमारे पास होगा बिटवीन एनर्जी एंड डिस्प्लेसमेंट, और दूसरा ग्राफ हम जो डिस्कस करेंगे वो होगा बिटवीन एनर्जी एंड टाइम। और इन ग्राफ की शेप्स को भी याद रखिएगा कि इन ग्राफ की शेप्स क्या होती है। तो पहला ग्राफ हम डिस्कस करते हैं Energy Conservation में, जिसमें एनर्जी अलोंग वाई है और पोजीशन या डिस्प्लेसमेंट अलोंग एक्स है। तीन पॉइंट्स, ये सेंटर जहां डिस्प्लेसमेंट जीरो, ये हमारे पास मीन पोजीशन है, फिर एक राइट एक्सट्रीम और एक left extreme, x is equal to x naught, x is equal to x naught, एक पॉजिटिव ऑब्वियसली राइट और एक नेगेटिव, ये दोनों एक्सट्रीम पॉइंट है। मैं अगर आपसे पूछता हूं कि एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ अगर ड्रॉ किया जाए तो पोटेंशियल एनर्जी के ग्राफ की शेप क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी के ग्राफ की शेप क्या होगी और टोटल एनर्जी के ग्राफ की शेप क्या होगी, क्या आंसर आपका होगा? बिल्कुल पैराबोलिक शेप होती है पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी के ग्राफ की, और टोटल एनर्जी का ग्राफ जो होता है वो स्ट्रेट लाइन होता है। कैसे? पोटेंशियल एनर्जी को मैं वाइट से शो कर रहा हूँ। मीन पोजीशन पे आप लोग जानते हैं कि पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, मिनिमम और जीरो, और एक्सट्रीम पॉइंट के ऊपर जो पोटेंशियल एनर्जी हमारे पास होती है वो क्या होती है, वो मैक्सिमम होती है।
चाहे राइट हमारे पास एक्सट्रीम हो, चाहे हमारे पास लेफ्ट एक्सट्रीम हो। इन पॉइंट्स को जब मिलाया जाता है स्मूथ लाइन से, तो ग्राफ की जो शेप हमारे पास बनती है वो पैराबोलिक बनती है। जो हम प्रोजेक्टाइल मोशन में जो पाथ ड्रॉ करते हैं, ये उसका रिवर्स ग्राफ शेप होती है। अगर मैं काइनेटिक एनर्जी की बात करूं, जिसको मैं ग्रीन से रिप्रेजेंट करूंगा, तो मीन पोजीशन के ऊपर जो काइनेटिक एनर्जी है वो मैक्सिमम है और उतनी है जितनी पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है। ये पॉइंट सारे के सारे एक लाइन में होंगे। और एक्सट्रीम पॉइंट के ऊपर जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो मिनिमम होती है और वो ज़ीरो होती है। अब इन पॉइंट्स को अगर आप मिलाते हैं तो तब भी हमारे पास जो ग्राफ की शेप, ये न्यूमेरिकल वैल्यू की बेस पे हमारे पास ग्राफ बनता है, क्योंकि एक वैल्यू कम हो रही होती है और दूसरे उसके रिलेटिव क्या आ रही होती है, इंक्रीज। जब हम मीन से एक्सट्रीम जाते हैं तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही होती है, लेकिन काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू कम हो रही होती है। और जब एक्सट्रीम से मीन की तरफ आ रहे होते हैं तो पोटेंशियल एनर्जी हमारे पास कम हो रहा होता है और जो ओवरऑल काइनेटिक एनर्जी है वो क्या कर रही होती है, वो बढ़ रही होती है। तो ये भी आपने याद रखना है कि किस पॉइंट की तरफ जाते हुए क्या चीज़ बढ़ रही है और क्या चीज़ कम हो रही है। और ग्राफ की शेप ओवरऑल क्या है, वो पैराबोलिक है। लीनियरली ये ग्राफ वैल्यूज चेंज नहीं होती। अब टोटल एनर्जी की बात करें तो टोटल एनर्जी किसके इक्वल है, हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर, और वो थ्रू आउट क्या है, कांस्टेंट। तो उसका जो ग्राफ होगा वो स्ट्रेट लाइन होगा और वो ये काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम और पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम इनमें से पास होगा। तो ये लाइन रिप्रेजेंट कर रही है टोटल एनर्जी को, जो ग्रीन हमारे पास है रिप्रेजेंट कर रही है काइनेटिक एनर्जी को, और जो वाइट हमारे पास है वो रिप्रेजेंट कर रही है पोटेंशियल एनर्जी को। जहां पर ये ग्राफ आपस में इंटरसेक्ट हो रहे हैं उन पॉइंट्स को देखें, यहां पर ये ग्राफ इंटरसेक्ट हो रहा है और यहां पर ये ग्राफ इंटरसेक्ट हो रहा है। जैसे एक्स और वाई एक्सिस जब इंटरसेक्ट होते हैं तो वो ओरिजिन होता है और हम कहते हैं यहां पर दोनों की वैल्यू क्या है, सेम। तो जब भी ग्राफ आपस में इंटरसेक्ट होते हैं इसका मतलब है कि वहां पर दोनों की वैल्यू सेम है। तो इसका मतलब जहां पर ये दोनों इंटरसेक्ट हुए इन पॉइंट्स के ऊपर पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू वो सेम होती है। और ये बात मैं ऊपर कर चुका हूं, ये एंगल क्या होता है 45 डिग्री और ये टाइम क्या होता है टी बाय एट। अब एक वाइब्रेशन में कितनी दफा पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी इक्वल है, एक वाइब्रेशन में कितनी दफा पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी इक्वल है, तो आंसर होगा 4 टाइम्स।
फोर टाइम्स इक्वल होंगे, क्योंकि अगर हम एक दफ़ा मीन से एक्सट्रीम जा रहे हैं तो फिर वापस भी तो आना है। तो एक दफ़ा मीन से एक्सट्रीम जाते हुए इक्वल, एक दफ़ा एक्सट्रीम से मीन आते हुए इक्वल, फिर लेफ्ट एक्सट्रीम जाते हुए और फिर वापस मीन आते हुए ये इक्वल होंगे। तो पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी एक वाइब्रेशन में फोर टाइम्स इक्वल होते हैं, टू टाइम्स नहीं होता है। ये चीज़ याद रखें। अब ये ग्राफ तो हो गया जिससे हमें पता चला कि हमारे पास जो शेप है वो क्या है। काइनेटिक एनर्जी की शेप अगर देखें तो वो भी पैराबोलिक, पोटेंशियल एनर्जी की देखें तो वो भी पैराबोलिक, और अगर हम टोटल एनर्जी की देखें तो वो शेप क्या है, वो स्ट्रेट लाइन होगी पैरेलल टू डिस्प्लेसमेंट एक्सिस। अब ये जो फोर टाइम्स वाली बात है, ये फोर टाइम्स वाली बात आगे प्रूफ भी होती है जब हम एनर्जी का और टाइम का ग्राफ ड्रॉ करते हैं। अब नेक्स्ट काम आपका ये है कि आप मुझे बताएं कि अगर मैं एनर्जी का और टाइम का ग्राफ ड्रॉ करूंगा, और यहाँ भी मैं तीन ग्राफ ड्रॉ करूंगा, एक मैं ड्रॉ करूंगा पोटेंशियल एनर्जी का, एक मैं ड्रॉ करूंगा काइनेटिक एनर्जी का, और एक मैं ड्रॉ करूंगा टोटल एनर्जी का। तो आप मुझे बताएं ग्राफ की शेप्स क्या होंगी इन तीनों की। अब विद रिस्पेक्ट टू टाइम, और टाइम क्या है, एक वाइब्रेशन को फोर इक्वल पार्ट्स में मैं डिवाइड कर देता हूं। यहाँ टाइम जीरो आ गया, उसके बाद टाइम टी बाय फोर, फिर time T by two, time three T by four और टाइम टी। आपने ये बताना है कि एनर्जी और टाइम के ग्राफ की शेप क्या होगी, कि काइनेटिक का जो ग्राफ होगा वो कॉस स्क्वायर थीटा का ग्राफ होगा और पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ साइन स्क्वायर थीटा का ग्राफ होगा। और क्यों, ये बात ऊपर जा ऊपर देखें जो मैंने एक्सप्लेन की थी, मैंने क्या बताया था कि पोटेंशियल एनर्जी के हमारे पास इक्वेशन में कौन आता है, sine square theta, sine theta नहीं आता, साइन कर्व नहीं होगी। और काइनेटिक एनर्जी के ग्राफ में कौन आता है, कॉस स्क्वायर थीटा आता है। तो ये पॉइंट याद रखें कि हमारे पास जब एनर्जी का और टाइम का ग्राफ ड्रॉ होगा तो पोटेंशियल एनर्जी के फार्मूला के अंदर साइन स्क्वायर थीटा। अब साइन स्क्वायर थीटा का मतलब क्या है? साइन स्क्वायर थीटा का मतलब ये है कि जब आपकी वैल्यू नेगेटिव होगी तो नेगेटिव का स्क्वायर पॉजिटिव हो जाएगा। इसी तरह कॉस थीटा की जब वैल्यू नेगेटिव होती है, जैसे कॉस 180 नेगेटिव वन, तो यहाँ नेगेटिव वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव वन हो जाएगा। तो पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ हमारे पास कौन सा होगा, साइन स्क्वायर थीटा का ग्राफ। काइनेटिक एनर्जी का ग्राफ कौन सा होगा, वो कॉस स्क्वायर थीटा का ग्राफ होगा। अब इन ग्राफ को मैं अगर ड्रॉ करता हूं, पोटेंशियल एनर्जी जीरो पे जीरो, टी बाय फोर एक्सट्रीम पे मैक्सिमम, फिर मीन के ऊपर जीरो, फिर एक्सट्रीम के ऊपर मैक्सिमम और फिर जीरो। तो ग्राफ कुछ इस शेप का बनेगा आपके पास।
कि आप जो साइन थीटा का ग्राफ नेगेटिव हाफ में होता है, अब वो नेगेटिव हाफ में नहीं होगा, अब वो पॉजिटिव हाफ में बनेगा। ये ग्राफ की शेप है। इसी तरह से अगर आप काइनेटिक के ग्राफ की शेप को ड्रॉ करोगे तो काइनेटिक मीन के ऊपर क्या होती है, मैक्सिमम, एग्जैक्टली उतनी जितनी पोटेंशियल मैक्सिमम है, फिर एक्सट्रीम पे जीरो, फिर मीन पे मैक्सिमम, फिर एक्सट्रीम पे जीरो और फिर मैक्सिमम। तो इस ग्राफ को उल्टा कर दें तो ये ग्राफ इसका बनता है जो कॉस स्क्वायर थीटा का ग्राफ होता है। ये ग्राफ की शेप है, इसको पैराबोला नहीं बोलेंगे हम। ये ग्राफ कॉस स्क्वायर थीटा और साइन स्क्वायर थीटा का ग्राफ है। और अगर टोटल एनर्जी के ग्राफ की बात करें तो इनके जो एक्सट्रीम पॉइंट्स हैं ये वाले, इन तमाम पॉइंट से गुजरती हुई जो लाइन होगी ये रिप्रेजेंट यहाँ पर किसको कर रही होगी, ये टोटल एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रही होगी। तो ये टोटल एनर्जी, ये पोटेंशियल एनर्जी, सॉरी ग्रीन वाला काइनेटिक एनर्जी है और वाइट वाला हमारे पास जो है वो पोटेंशियल एनर्जी है। और अब इस ग्राफ को देखें तो ये कितने पॉइंट्स के ऊपर आपस में इंटरसेक्ट हो रहा है। तो वो जो ऊपर पॉइंट आप कहते हैं कि एक वाइब्रेशन में फोर टाइम्स इक्वल होते हैं, वो चीज़ यहाँ जस्टिफाई होती है। एक दफ़ा जीरो से टी बाय फोर, एक दफ़ा टी बाय फोर से टी बाय टू, फिर एक दफ़ा टी बाय टू से थ्री टी बाय फोर और last time three T by four से टी। तो चार पॉइंट्स हमारे पास ऐसे आए हैं जहां पर पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू क्या है, सेम। तो हम क्या लिखेंगे कि number of times potential energy is equal to kinetic energy in one vibration. Answer क्या होगा, फोर। फोर टाइम्स ये इक्वल आ रहे हैं। अगर मैं आपसे कहता हूं कि कितनी दफा पोटेंशियल एनर्जी एक वाइब्रेशन में मैक्सिमम होती है और कितनी दफा काइनेटिक मैक्सिमम होती है, क्या आंसर देंगे? Number of times potential energy is maximum और मिनिमम इन वन वाइब्रेशन, तब आंसर क्या होगा? और similarly number of times kinetic energy is maximum और मिनिमम इन वन वाइब्रेशन, तब आंसर क्या होगा? बिल्कुल टू। टू टाइम्स पोटेंशियल मैक्सिमम है और टू टाइम्स काइनेटिक मैक्सिमम है। इस टू का मतलब क्या है? इस टू का मतलब ये है कि हमारे पास पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी की जो फ्रीक्वेंसी है वो टू एफ है। तो ये चीज पूछने का जो मकसद था वो ये था कि अगर हमारे से पूछा जाए कि सिंपल हार्मोनिक मोशन में जो फ्रीक्वेंसी होती है पोटेंशियल एनर्जी की और फ्रीक्वेंसी होती है काइनेटिक एनर्जी की, वो क्या है? और इस फ्रीक्वेंसी को यूं भी कहा कहता है वो कि number of times potential energy and kinetic energy oscillates. तो number of times potential energy and kinetic energy oscillate का मतलब है कि कितनी दफा मैक्सिमम कितनी दफा मिनिमम, तो इसका आंसर होगा टू एफ और इसका आंसर भी क्या होएगा, टू एफ होगा। और यहां पर अगर आपसे पूछा जाए कि हमारे पास टोटल एनर्जी की फ्रीक्वेंसी क्या है, तो हम जानते हैं कि हमारी वाइब्रेशन में टोटल एनर्जी तो चेंज ही नहीं हो रही। अगर टोटल एनर्जी चेंज नहीं हो रही तो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, वो जीरो है। ये उसी तरह से है जैसे आप रेक्टिफिकेशन की बात करते हैं कि रेक्टिफिकेशन के अंदर अगर हमारे पास अल्टरनेटिंग करंट एक वेव है, एक साइकिल है, अगर उसका सिर्फ पॉजिटिव साइकिल कन्वर्ट हो तो आप कहते हैं कि हाफ वेव की जो फ्रीक्वेंसी है वो इनपुट के इक्वल है। लेकिन जब आपसे कहा जाता है फुल वेव, तो पॉजिटिव और नेगेटिव साइकिल दोनों कन्वर्ट होते हैं तो दो रिपल्स प्रोड्यूस होते हैं, और उन दो रिपल्स का मतलब आप क्या कहते हो, आप कहते हो फ्रीक्वेंसी डबल है। सेम यहां पर देखें, हमारी जो सिंपल हार्मोनिक मोशन की वेव है वो साइन वेव है, लेकिन पोटेंशियल एनर्जी की जो वेव है वहां टोटल नंबर ऑफ पॉजिटिव जो रिपल्स हैं वो कितने हैं, टू। तो total number of positive ripples अगर टू हैं, इसका मतलब ये होगा कि पोटेंशियल एनर्जी की फ्रीक्वेंसी टू एफ है। सिमिलरली अगर आप काइनेटिक एनर्जी के नंबर ऑफ रिपल्स की बात करो तो एक वाइब्रेशन में काइनेटिक एनर्जी की भी जो नंबर ऑफ रिपल्स हैं कि कितनी दफा वो ऑसिलेट करता है वो भी कितने हैं, टू, उसकी फ्रीक्वेंसी भी क्या है, वो टू है। तो ये टू एफ वाला पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है कि कितनी दफ़ा पोटेंशियल ऑसिलेट करता है, कितनी दफ़ा काइनेटिक ऑसिलेट करता है, इसका मतलब है कि कितनी दफ़ा वो मैक्सिमम और मिनिमम होता है। तो दो दफ़ा मैक्सिमम, दो दफ़ा मिनिमम, तो फ्रीक्वेंसी टू एफ। और टोटल एनर्जी ऑसिलेट नहीं करती क्योंकि वो कांस्टेंट रहती है, चेंज नहीं होती, और जो चीज़ कांस्टेंट या चेंज ना हो उसकी फ्रीक्वेंसी को जीरो कहा जाता है। रिपल्स की वजह से। तो यहाँ भी रिपल्स को देखें, अगर सिंपल
हार्मोनिक मोशन को देखा जाए
पर टाइम टी में एक वेव प्रोड्यूस होती है, क्रस्ट और ट्रस्ट एक वेव है, और यहाँ पर दो वेव्स प्रोड्यूस होती हैं। तो दो वेव्स क्यों, दो रिपल्स हैं, दो पॉजिटिव पीक्स हैं। मेरा क्वेश्चन आपसे सबसे पहला वो ये है, for what value of x, simple harmonic motion में एक्स की क्या वैल्यू होगी Potential energy is half of maximum kinetic energy. For what value of x potential energy is half of maximum kinetic energy? जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करें, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाएंगे। दो तीन क्वेश्चंस करेंगे, फिर आज के टॉपिक्स। बहुत आज हमारा ज़्यादा टाइम नहीं होगा लेक्चर का, शॉर्ट सा लेक्चर होगा क्योंकि टॉपिक बड़े छोटे छोटे से हैं और थ्योरेटिकल हैं। और एक काम करें, एक्स भी कैलकुलेट करें, एक्स के अलावा टाइम भी कैलकुलेट करें और उसके अलावा थीटा भी कैलकुलेट करें, तीनों चीज़ें कैलकुलेट करें। तो ओवरऑल आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी कि एक क्वेश्चन में तीनों चीज़ें कैसे फाइंड की जा सकती हैं। जी आंसर मिल गए और अभी तक जो आंसर आए हैं मैक्सिमम के वो करेक्ट हैं। देखिए potential energy is half of maximum kinetic energy, इसका मतलब एक और भी है, और वो मतलब क्या है? वो मतलब ये है कि अगर हाफ पोटेंशियल एनर्जी है तो हाफ काइनेटिक एनर्जी है। तो चाहे क्वेश्चन ये आए कि पोटेंशियल एनर्जी टोटल एनर्जी का हाफ है, potential energy maximum kinetic energy का हाफ है, और चाहे क्वेश्चन ये आए कि पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू सेम है, इनका मतलब एक ही है। अब मैं सॉल्व करके बता देता हूँ क्योंकि आपको इसका तो आंसर पता है कि पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी किस पॉइंट पर इक्वल आते हैं। तो देखते हैं वो आंसर यहाँ पर आता है या नहीं आता। सोल्यूशन क्या है, आपने दोनों के फार्मूलाज को सब्सटीट्यूट कर देना है। लेफ्ट साइड पे आपने इंस्टेंटेनियस पोटेंशियल एनर्जी का और राइट साइड पे मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला पुट किया। हाफ कैंसिल हो जाएगा, के कैंसिल हो जाएगा, तो एक्स स्क्वेयर इक्वल आ जाएगा x naught square over two. अब स्क्वेयर एलिमिनेट करने के लिए क्या लेंगे, अंडर रूट। जब अंडर रूट लेंगे तो x is equal to x naught over under root of two हमारा आंसर होगा। तो सेम वही आंसर है जो पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी के इक्वल आने से होता है। इसके अलावा मैंने आपको कहा था कि टाइम को कैलकुलेट करें और थीटा को कैलकुलेट करें। अब दो तरीके हैं। एक तरीका तो ये कि अगर आपको x की वैल्यू पता चल गई है तो आप x is equal to x naught sine theta को यूज़ करके कैलकुलेट कर लें कि आपके पास टाइम और थीटा क्या होगा। और दूसरा तरीका ये है कि आप पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला ही वो यूज़ कर लें जिसमें साइन स्क्वायर थीटा या कॉस स्क्वायर थीटा आता है, उससे भी आप सॉल्व कर सकते हैं। वो आप पे डिपेंड करता है आप कैसे करना चाहते हैं। अगर मैं डिस्प्लेसमेंट से सॉल्व करता हूँ, x is equal to x naught sine theta, x कितना है, x naught over under root two, तो यहाँ से आपका थीटा कैलकुलेट हो जाएगा। तो sine theta one over under root two है। आप जानते हैं कि साइन यहाँ जाके जब इन्वर्स होगा तो sine inverse one over under root two का मतलब है फोर्टी फाइव डिग्री, और फोर्टी फाइव डिग्री क्या होता है, ये होता है pi by pi by two ninety, तो टू से डिवाइड मजीद करेंगे ये पाई बाय फोर होगा।
टाइम रह गया, जब थीटा कैलकुलेट हो गया तो टाइम कैलकुलेट हो सकता है। अब ये मेथड देखिएगा कि कभी अगर आपको थीटा से टाइम कैलकुलेट करना हो तो थीटा ओमेगा टी, ओमेगा क्या होता है, 2 पाई ओवर टाइम पीरियड। तो यहाँ पर आप वैल्यूज पुट करें तो हमारे पास जो थीटा की वैल्यू है वो पाई बाय फोर है, तो थीटा की बस वैल्यू पुट करनी है, ये कैंसिल होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो टाइम कितना आ गया टी बाय एट। तो ये तीन आंसर इसके हैं। डिस्प्लेसमेंट कितनी होगी, X naught over under root two, angle कितना होगा, फेस कितना होगा 45 डिग्री, और टाइम कितना होगा टी बाय एट। तो ये वो वैल्यूज हैं जिसपे potential energy maximum kinetic energy के हाफ, या ये वो पॉइंट है जिसपे पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू सेम आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन भी ऐसा ही है अब, लेकिन मैं क्वेश्चन को रिवर्स फॉर्म में पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि if x is equal to x naught by two, x x naught by two है मीन्स एम्पलीट्यूड का हाफ है, then what will be the ratio between potential energy and kinetic energy at that point? अगर x x naught by two है तो इस पॉइंट के ऊपर पोटेंशियल और काइनेटिक की रेशो क्या आएगी? अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का मेथड क्या होगा, रेशो है, इन दोनों के फार्मूलाज को पुट करके वैल्यूज पुट करते हैं। पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला होता है हाफ के एक्स स्क्वायर और काइनेटिक का फार्मूला होता है हाफ के x naught square minus x square. जो हाफ और के होगा वो कैंसिल हो जाएगा और ये हमारे पास आ जाएगा x square over x naught square minus x square. अब वैल्यू पुट कर दें, अब इस वैल्यू को यहाँ सब्स्टिट्यूट करें, एक्स कितना है, x is x naught by two, ये आ गया होल स्क्वायर, और नीचे x naught square minus x naught by two whole square. अब स्क्वायर लेके बस आपने सॉल्व करना है, न्यूमरेटर में x naught square by four आ गया, डिनोमिनेटर में x naught square minus x naught square by four है, तो one minus one by four, denominator में जब आप एलसीएम लेंगे तो ये आपके पास आएगा थ्री बाय फोर। अब क्या चीज़ कैंसिल आउट होती है, एक्स नॉट स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, फोर कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर क्या होगा वन रेशो थ्री। तो जब हमारी displacement x naught by two हो तो पोटेंशियल और काइनेटिक की जो रेशो होगी वो वन रेशो थ्री आएगी। ये क्वेश्चन टाइम और थीटा की फॉर्म में भी पूछा जा सकता है, तो तब भी आप इसको सॉल्व करते हैं। और तब मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि अगर ये क्वेश्चन टाइम या थीटा की फॉर्म में होता तो तब आप पोटेंशियल एनर्जी का जो फार्मूला है वो कौन सा यूज़ करते, जिसमें साइन स्क्वायर थीटा इन्वॉल्व हो रहा होता है, ये वाला, ये पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला, और जो काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला आप तब यूज़ करते उसमें कॉस स्क्वायर थीटा आता है।
पहले स्टेप में पोटेंशियल एनर्जी कैंसिल हो जाती, आपने बस साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा को सॉल्व करना है। और इवन ये फार्मूलाज यूं भी लिखे जा सकते हैं कि टोटल एनर्जी टाइम्स, और मैं थीटा को ओमेगा टी भी लिख सकता हूँ। तो टाइम की फॉर्म में अगर ये क्वेश्चन हो तो तब भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं कि बजाय इसके कि पहले आप एक्स से टाइम कैलकुलेट करें, थीटा कैलकुलेट करें, आप डायरेक्ट इन फार्मूलाज को यूज़ करके डिवाइड कर लें, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है ये पॉइंट? लास्ट क्वेश्चन और फिर आज के हमारे topic, if kinetic energy is equal to 3/4 of its maximum value, अगर हमारे पास सिंपल हार्मोनिक मोशन में काइनेटिक एनर्जी किसी पॉइंट के ऊपर 3/4 है मैक्सिमम वैल्यू के, तो क्या करना है आपने, ये फाइंड करना है कि उस पॉइंट के ऊपर पोटेंशियल एनर्जी और टोटल एनर्जी किस रेशो के अंदर है। वन रेशो फोर ही आंसर आएगा और ये डायरेक्ट हो सकता है कि अगर किसी पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी 3/4 है तो ऑब्वियसली उस पॉइंट के ऊपर अगर आप डायरेक्ट लिखना चाहो तो क्या कहोगे कि उस पॉइंट पे जो पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू है वो 1/4 है किसके, अपनी मैक्सिमम वैल्यू के, और जो पोटेंशियल एनर्जी की मैक्सिमम वैल्यू होती है वही बेसिकली हमारे पास टोटल एनर्जी होती है। तो आंसर आ गया कि पोटेंशियल एनर्जी और टोटल एनर्जी की रेशो क्या है, वन रेशो फोर। तो किसी भी फॉर्म में क्वेश्चन आए, इजी क्वेश्चन है, आप उनको सॉल्व कर सकते हैं। मेन चीज़ बस आपने ये देख लेना है कि क्या चीज़ हमसे पूछ रहा है एग्जामिनर, उसके अकॉर्डिंग सॉल्व करें, आपका आंसर आ जाएगा।